नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स और आज हम इस वीडियो में एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसको मैं बहुत बेसिक से और सारी चीजें आपको बताते हुए चलूंगा, time speed and distance. तो सबसे पहली बात और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कि इसका वेटेज क्या है। तो एक सवाल आपका फिक्स्ड है, एक सवाल आपका 25 में फिक्स्ड है time speed distance में। जब मैं time speed distance की बात कर रहा हूं तो यहां पर time speed distance, ट्रेन और बोट एंड स्ट्रीम, इन तीनों टॉपिक से मिलाकर आपका एक सवाल बनता है। तो तीन वीडियो के माध्यम से हम इसको पढ़ेंगे। Time speed distance part 1 में, जिसमें कि आज मैं बेसिक चीजें बताऊंगा, average speed के बारे में हम लोग थोड़ा डिस्कशन करेंगे। सेकंड वीडियो में रिलेटिव स्पीड और ट्रेन के बारे में मैं डिस्कस करूंगा और तीसरे वीडियो में मैं आपसे बोट एंड स्ट्रीम के बारे में डिस्कस करूंगा। तो ये तीनों वीडियोस पूरा देखिए ताकि आपका जो एक सवाल जो आता है वो कंफर्म आपसे किसी भी हाल में बनना ही चाहिए, ठीक है। जहां तक इस वीडियो के लेक्चर की पीडीएफ की बात है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Competition Community का वेबसाइट है, वहां पे आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ आने वाले संडे को जो 25 सवाल मिलते हैं प्रैक्टिस शीट, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Competition Community के वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। तो अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। आप लोग डाल सकते हैं आपके कॉपी पर यह हेडिंग time speed distance, समय चाल एवं दूरी। तो तीन चीजें भाई क्या है, तो समय यानी कि टाइम, और स्पीड यानी कि चाल, और दूरी यानी कि डिस्टेंस, ठीक है। तो ये तीन चीजें, इन तीनों के बीच में रिलेशन क्या है, पहले आप ये चीज इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहली बात डेफिनेशन जो है उससे हम स्टार्ट करेंगे कि समय यानी कि स्पीड का डेफिनेशन क्या होता है। स्पीड का डेफिनेशन आप लोग सभी लिख लेंगे। स्पीड का डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी डेफिनेशन के ऊपर सारी चीजें बेस्ड है, ठीक। तो सारी चीजें जो है आपके स्पीड के डेफिनेशन के बेस्ड है। स्पीड का डेफिनेशन क्या होता है? स्पीड का डेफिनेशन होता है distance covered per unit time, distance covered per unit time, per unit time, यानी कि प्रति समय में, प्रति यूनिट समय में, यानी प्रति एकल समय में अगर आपने जितनी दूरी को तय की है वही आपका क्या होता है, वही आपकी गति यानी कि चाल कहलाती है। मैथमेटिकली यदि हम इस चीज की बात करें कि गति यानी कि स्पीड का मतलब क्या है, ठीक है, maths से अगर हम देखें इसको कि स्पीड क्या होता है, तो स्पीड होता है भाई, speed is equal to distance divided by time, distance divided by time. तो यहां से तीन फॉर्मूले बनते हैं। ये पहला फॉर्मूला हो गया कि चाल बराबर क्या होती है, तो दूरी बटा समय, ठीक है। चाल बराबर, इस स्पीड का मतलब क्या है, चाल, दूरी यानी कि डिस्टेंस यानी कि क्या है, तो दूरी, और समय यानी कि टाइम, ठीक। दूसरी बात, यहां से आप इसको इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं कि स्पीड बराबर यानी कि एस बराबर क्या है, एस बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो अगर कभी भी आपको स्पीड निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम से। ये पहला फॉर्मूला बन गया। दूसरा फॉर्मूला इससे बन जाएगा कि अगर समय पर आधारित प्रश्न आ गया यानी टाइम निकालने का क्वेश्चन आ गया, तो टाइम कैसे निकालोगे, डिस्टेंस, ये टाइम यहां जाएगा तो स्पीड नीचे आ जाएगा, मतलब जो दूरी तय करनी है बटे जो हमारा स्पीड है।
Distance divided by speed, ठीक है, ये आपका टाइम हो जाता है। तीसरा फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला आप लोग लिख सकते हैं। थर्ड फॉर्मूला मैं यहां लिख लेता हूं। थर्ड फॉर्मूला क्या हो जाएगा कि डिस्टेंस जब भी निकालना है, यानी कि कोई गाड़ी है या कोई वस्तु है वो कितनी दूरी तय कर रहा है, तो उसकी जो गति होगी गुणनफल उसका लेना होगा समय के साथ कि कितने देर के लिए भाग रहा है। मतलब डिस्टेंस होता है तो speed multiplied by time. Clear है? तीनों फॉर्मूलेज आपने नोट डाउन कर लिया। पहला है speed equal to distance by time, दूसरा time is equal to distance by speed, तीसरा है distance equal to speed into time. ठीक है, तो यहां से मैं आगे बढ़ने के पहले आपको सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको पता होना चाहिए वो है आपका यूनिट कन्वर्जन। एक यूनिट से दूसरे यूनिट में जाना है तो कैसे जाना है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं इस स्पीड से, ठीक है, स्पीड से मैं स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहली बात हम स्पीड देखेंगे। सपोज करिए मैं तीन एग्जाम्पल यहां पर आपके स्क्रीन पर अभी लिखता हूं। पहला एग्जाम्पल आपके स्क्रीन के ऊपर मैं लिखूंगा अभी, जैसे कि सपोज करिए कि 150 किलोमीटर्स तय करने में किसी व्यक्ति को तीन घंटे का समय लगता है। 150 किलोमीटर तय करने में किसी व्यक्ति को तीन घंटे का समय लगता है। तो आप बताइए कि इस व्यक्ति का स्पीड यानी कि गति क्या है। ठीक, 150 किलोमीटर इन थ्री आवर्स है, तो स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो डिस्टेंस कितना है भाई, तो 150 kilometre, 150 kilometre divided by three, तो ये किलोमीटर बाय आवर है, इसको काटोगे तो 50 बन जाएगा, मतलब इसका जो स्पीड है ये हो जाएगा 50 किलोमीटर पर आवर। ये एक स्पीड है। ठीक, दूसरा एक व्यक्ति है, दूसरा कोई व्यक्ति है, ये व्यक्ति जो है ये चलता है 1000 मीटर, 1000 मीटर चलता है और इसको 1000 मीटर चलने में 20 मिनट का समय लगता है। कितना समय लगता है? 20 मिनट का समय लगता है। चलिए अब यहां से चलिए इसको या फिर 2 मिनट का समय हम कर लेते हैं। चलिए ठीक, अगर एक व्यक्ति को 1000 मीटर चल, चलने में 2 मिनट का समय यदि लग रहा है तो बताइए इसकी स्पीड क्या है। तो स्पीड इसकी हो जाएगी 1000 मीटर बटे में आ जाएगा 2 मिनट, ठीक है, 1000 मीटर बटे में आ जाएगा 2 मिनट, और आप इसको 2 से काटोगे तो 2 से काटने पर जो वैल्यू यहां पर आ जाएगा, 2 से यदि इसको मैं काटूं तो यहां पर बन जाएगा 500। ठीक, मतलब इसका जो स्पीड है यह है 500, लेकिन अब जो स्पीड बना वो बना मीटर प्रति मिनट में, ठीक, मीटर प्रति मिनट वाली स्पीड है ये। एक तीसरे व्यक्ति और है, ठीक है, एक तीसरा व्यक्ति और है, और ये तीसरा व्यक्ति जो है ये 35 मीटर चलता है। कितना मीटर चलता है? पैंतीस मीटर चलता है, और ये 35 मीटर चलने में इसे 7 सेकंड लगते हैं। कितना सेकंड लगते हैं? 7 सेकंड लगते हैं। अब बताइए भाई इसका स्पीड क्या है? इसका स्पीड हो जाएगा 35 मीटर, 35 मीटर डिवाइडेड बाय 7 सेकंड्स। अब ये भी एक स्पीड है, यदि मैं इसे काट लूं, ठीक है, ऊपर नीचे 7 से यदि काट लूं तो ऊपर आ जाएगा 5, मतलब इस व्यक्ति का जो स्पीड है ये हो जाएगा 5 मीटर प्रति सेकंड, 5 मीटर प्रति सेकंड। तो देखिए स्पीड जो है इसके अलग-अलग यूनिट हो सकते हैं, ठीक। ये किलोमीटर में डाला हमने, आवर में डाला तो स्पीड किस में आया? किलोमीटर पर आवर में आया।
अगर यहां पर मैंने स्पीड को मीटर में डाला और मिनट में टाइम को डाला तो स्पीड जो है वो मीटर प्रति मिनट में आया, यानी एक एक मिनट में 500-500 मीटर चल रहा है। इसका मतलब ये हुआ तीन घंटे में इतना चल रहा था तो एक एक घंटे में 50-50 किलोमीटर चल रहा है। तो प्रति मिनट या प्रति घंटे या प्रति सेकंड में जो दूरी तय की जाती है उसी को स्पीड कहते हैं। यहां पर प्रति सेकंड वाली स्पीड है तो पांच मीटर चल रहा है ये एक सेकंड में, इसका मतलब ये हो गया, ठीक है, फाइव मीटर प्रति। तो सबसे पहली बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका यूनिट कन्वर्जन। एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए। तो चलिए पहले हम यूनिट कन्वर्जन सीख लेते हैं। कुछ बेसिक बेसिक से यूनिट कन्वर्जन जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। सबसे पहला आप लिखेंगे एक किलोमीटर। एक किलोमीटर में आपके एक हजार मीटर होते हैं। एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है तो एक हजार मीटर होता है, इसको आप नोट कर लेंगे। दूसरी बात, यदि ये डिस्टेंस की बात हो गई तो एक घंटे में, एक घंटे में कितना मिनट होता है, साठ मिनट होता है, ठीक है। और एक मिनट में, एक मिनट में क्या होता है तो साठ सेकंड्स होते हैं। मतलब कि यहां से यदि मैं आपसे पूछूं कि एक घंटे में कितने मिनट, कितने सेकंड हुए, तो देखिए एक एक मिनट में साठ साठ सेकंड है, मतलब यहां पर आप कहीं ना कहीं जानेंगे तो साठ इंटू साठ सेकंड्स हो जाएंगे। साठ इंटू साठ सेकंड्स होंगे कि नहीं होंगे, ठीक। तो अगर यहां साठ इंटू साठ है, इसको मल्टीप्लाई करके मैं क्या लिख सकता हूं, यहां पे मैं लिख सकता हूं छत्तीस सौ सेकंड, thirty six hundred seconds. Clear? मतलब एक घंटे में साठ मिनट होता है या छत्तीस सौ सेकंड आप कह सकते हैं, और एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। इस चीज, इस चीज को आप नोट कर लीजिए। अब अक्सर हमें ऐसा ही पता है, ऐसा ही हम सीखते आ रहे हैं कि बड़े से हम छोटे में जाएं, यानी किलोमीटर से मीटर में जाएं, लेकिन एग्जाम में आपको कई बार इसका उल्टा भी करना पड़ता है। तो यदि मैं आपसे पूछूं कि बताइए एक मीटर में कितने किलोमीटर हुए, एक मीटर में कितने किलोमीटर हुए, तो देखिए इसका रिवर्स भी आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं यहां से इसका रिवर्स करूं तो यहां से आपको पता चलना चाहिए कि एक मीटर में एक बटे एक हजार, एक बटे एक हजार किलोमीटर होता है। यदि आपसे पूछूं मैं कि एक सेकंड में कितना मिनट है, यहां से पूछूं मैं आपसे एक सेकंड में कितना मिनट है, तो एक सेकंड में हो जाएगा भाई वन बाय सिक्सटी मिनट। और एक मिनट में कितने घंटे हैं, तो एक मिनट में, क्योंकि अगर एक घंटे में, एक घंटे में यदि साठ मिनट है तो एक मिनट में एक बटा साठ घंटे हो जाएंगे। और साथ ही साथ अगर यहां पर एक बटे साठ मिनट में कितने घंटे हैं निकालने होंगे तो एक बटे छत्तीस सौ घंटे हो जाएंगे। यानी कि एक सेकंड में एक बटा साठ मिनट होता है और एक एक मिनट में एक बटा साठ घंटे होते हैं, तो ये एक बटा छत्तीस सौ घंटे हो जाएंगे एक सेकंड में, ठीक है। तो आपको ना सिर्फ ऐसा पता होना चाहिए कि एक किलोमीटर में एक हजार मीटर है, बल्कि एक मीटर में एक बटे एक हजार किलोमीटर होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक सी बातें हो गई। अब देखिए यहां से मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट कन्वर्जन एक लिखाऊंगा जो कि आपको फिंगर टिप्स में पता होना चाहिए। किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में जब जाना है तो इसमें क्या मल्टीप्लाई करने से तुरंत ये हो जाएगा और यहां से इधर आने में क्या मल्टीप्लाई करने से तुरंत यहां पर आप आ सकते हैं। तो सबसे पहली बात आप इसको समझिए कि एक किलोमीटर पर आवर का मतलब हुआ तो क्या हुआ। अगर मैं लिखता हूं स्पीड एक किलोमीटर पर आवर, एक किलोमीटर पर आवर, तो एक किलोमीटर पर आवर का मतलब एक व्यक्ति एक घंटे में एक किलोमीटर चल रहा है, यही हुआ इसका मतलब। मतलब एक किलोमीटर को अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करूं तो यह हो जाएगा एक हजार मीटर, और आवर को यदि मैं सेकंड में कन्वर्ट करूं तो हो जाएगा छत्तीस सौ सेकंड। ठीक, मतलब एक किलोमीटर पर आवर का मतलब यही होता है कि कोई व्यक्ति एक किलोमीटर चल रहा है एक घंटे में। मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया मीटर पर सेकंड में, क्योंकि मैं ये जानता हूं एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है और एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। मतलब डायरेक्टली यदि आप इसको सॉल्व करें पूरी पूरी तरह से, तो यहां से जो वैल्यूज आएंगे ये दो जीरोस इसको काट लेंगे और ऊपर नीचे आप दो से काटोगे तो यहां पे पांच, यहां पे अट्ठारह आएगा। मतलब ये जो वैल्यू है यह है पांच बटे अट्ठारह। पांच बटे अट्ठारह क्या है, तो मीटर प्रति सेकंड है, ये मीटर प्रति सेकंड है, मीटर प्रति सेकंड। मतलब अगर आपको किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है स्पीड और आपको कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में, तो आप क्या करेंगे, इसमें बस एक मल्टीप्लीकेशन फैक्टर याद रखिए कि आप यहां पर पांच बटे अट्ठारह को मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर पर सेकंड में चला जाएगा। और मीटर पर सेकंड में दिया हुआ स्पीड किलोमीटर पर आवर में आना है तो आप यहां पे 18 डिवाइडेड बाय 5 मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो भी वैल्यू दिया हुआ है वहां से आपका जो स्पीड है इमीडिएटली किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस चीज का अच्छे से नोट बना के रखिए, क्योंकि ये पांच बटे अट्ठारह वाला फैक्टर मैं आगे जब भी वीडियोस में क्वेश्चंस आएंगे वहां पे मुझे इसका आवश्यकता पड़ेगी और मैं यूज करूंगा। डायरेक्टली किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं एक दो एग्जांपल आपके लिए यहां पर स्क्रीन में दिखा देता हूं। जैसे कि सपोज अगर मुझे दिया हुआ है, सपोज करिए कि 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कोई व्यक्ति चल रहा है, तो मीटर पर सेकंड वाली स्पीड निकालनी है तो क्या हो जाएगी, 90 मल्टीप्लाइड बाय पांच बाय अठारह। अट्ठारह से काटोगे ये पांच बार कटेगा, यानी कि ये 25 मीटर पर सेकंड हो गया। ठीक है, ये आवश्यकता होती है और पड़ती है, आगे भी पड़ेगी। ठीक है, सवालों में भी हम देखेंगे इसको। सपोज करिए कि कोई व्यक्ति है 10 मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से चल रहा है, आपको वो निकालना है किलोमीटर पर आवर में, तो क्या कर लोगे, 10 मल्टीप्लाइड बाय अट्ठारह बाय पांच। दस जो है 10 में क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, अट्ठारह बाय पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे, पांच इसको दो बार काटेगा, यानी 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से व्यक्ति चल रहा है। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई कि किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कैसे जाना है, मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में कैसे जाना है। चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं कुछ सवालों में, और कुछ सवालों के जरिए हम यहां से आगे बढ़ेंगे। पहला सवाल जो है यूनिट कन्वर्जन से रिलेटेड आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। A plane flies 1800 kilometre in 5 hours, what is the average speed in metre per second. कोई प्लेन जो है 5 घंटे में 1800 किलोमीटर उड़ता है तो मीटर प्रति सेकंड में इसकी गति क्या होगी बताना है। तो देखिए सबसे पहली बात, गति होती क्या है, स्पीड निकालना है तो स्पीड निकालना तो हम सीख ही लिए, स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, लेकिन यहां जो डिस्टेंस है ये 1800 किलोमीटर में है और यहां पर जो टाइम दिया हुआ है पांच घंटे में दिया हुआ है, यानी ये तो किलोमीटर पर आवर वाली स्पीड है और आपको मीटर पर सेकेंड में, तो अभी अभी हमने सीख के रखा है कि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है, तो बस एक फैक्टर को मल्टीप्लाई कर लीजिए इसमें, जो कि होता है पांच बटे अट्ठारह। इस पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करने से ये जो स्पीड है अब ये मीटर पर सेकेंड में हो जाएगा। तो हमारा काम आसान है हो गया, क्योंकि हम एक फैक्टर सीख के रखे हैं जो कि है पांच बटे अट्ठारह। नॉर्मली भी आप करेंगे तो किलोमीटर के जगह पे आपको एक हजार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आवर की जगह पे आपको छत्तीस सौ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली ये पांच बटे अट्ठारह ही आता है। चलिए अट्ठारह से सॉल्व करोगे, काटोगे इसको तो सौ बनेगा, पांच से पांच कट गया, मतलब सौ मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से, सौ मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से ये प्लेन जो है ये उड़ रही है। तो डी जो सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, पहला सवाल क्लियर हो गया आपको, ठीक। यूनिट कन्वर्जन से रिलेटेड कोई भी सवाल बना लेंगे। चलिए एक दो सवाल देखते हैं यहाँ यूनिट कन्वर्जन से related. A man riding a bicycle covers 150 meters in 25 seconds, what is his speed in kilometer per hour? तो अगर एक व्यक्ति जो है साइकिल से क्या कर रहा है, कवर करता है एक डेढ़ सौ मीटर की दूरी कवर करने में उसे 25 सेकंड लगता है, तो प्रति घंटे उसके किलोमीटर प्रति घंटे की गति क्या है ये हमें निकालनी है। तो स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो ये व्यक्ति कितना कवर कर रहा है, 150 मीटर डिवाइडेड बाय 25 सेकंड्स। लेकिन ये जो स्पीड है अभी किसमें है, मीटर प्रति सेकंड में है। ये किसमें है भाई, मीटर पर सेकंड में। तो फटाफट आप बताएंगे इसका कैलकुलेट करके वैल्यू। इसमें आपको क्या करना है, डायरेक्टली इसमें क्या मल्टीप्लाई कर दोगे, अट्ठारह बाय पांच मल्टीप्लाई कर देंगे हम, अट्ठारह बाय पांच, पच्चीस से काटोगे इसको तो छह बार कटेगा, मतलब सिक्स इंटू इतना करने पर एक सौ आठ हो गया, एक सौ आठ बटे पांच करोगे तो ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक। ये किसमें है, तो किलोमीटर पर आवर में। बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहां पे दिया हुआ है a man performs two by fifth of the total journey by train और two by twenty of by bus and the remaining ten kilometre by foot, then what is the approximate journey आपको निकालनी है। देखिए यदि कोई व्यक्ति जो अपनी यात्रा का दो बटे पंद्रह भाग जो है वो ट्रेन से तय करता है, ठीक है, और दो बटे बीस भाग को बस से करता है, शेष जो है दस किलोमीटर पैदल से चलता है, तो बताना है कि लगभग उसकी कुल दूरी कितनी है हमें बतानी है। तो देखिए सबसे पहली बात, आप यहां पर कुल दूरी को या तो प्रतिशत में ले सकते हैं या एक मान सकते हैं। जब भी वैल्यू आपको यहां पर इस तरीके से फ्रैक्शन में दिया है तो बेहतर होता है कि आप यहां पर वन मान लें, और वन का मतलब हंड्रेड परसेंट होता है, ये हम प्रतिशत में पढ़ चुके हैं। तो टोटल यदि हम देखें कि कितना दूरी तय हो गया तो दो बटे पंद्रह यहां से हो गया पहला जो कि ट्रेन में था, और बाकी ये है दो बटा बीस बस से। दो बटा बीस को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं एक बटा दस, मतलब एलसीएम ले लिया जाए तो थर्टी यूनिट्स टोटल एलसीएम आ जाएगा। दो से कटेगा तो चार यहाँ पे, तीन से कटेगा तो तीन।
मतलब सात बटे तीस हिस्सा जो है, सात बटे तीस हिस्सा जो है ये कवर हो गया था ट्रेन और बस। तो बाकी बचा कितना, एक में से इतना घटा दीजिए। देखिए अगर सात बटे तीस कवर हो गया है तो एक माइनस सात बटे तीस बचा होगा, जो कि है तीस में तीस माइनस सात यानी ट्वेंटी थ्री बाय तीस। इतना हिस्सा जो है वो पैदल चलता है और इतना हिस्सा कितना है तो दस किलोमीटर है, इतना हिस्सा कितना है तो दस किलोमीटर। तो एक हिस्सा कितना हो जाएगा, एक हिस्सा कितना हो जाएगा, यानी टोटल वैल्यू निकालना है तो वो हो जाएगा दस इंटू यहां से तीस मल्टीप्लाई हो जाएगा और तेईस नीचे आ जाएगा, मतलब कि तीन सौ बटा तेईस। तो बताइए अप्रोक्सीमेटली कितना हुआ, बताइए इसका वैल्यू। अगर मैं इसे काटूं, एक बार कटेगा तेईस से, सत्तर आ रहा है तो तीन बार जाएगा सिक्सटी नाइन से, दशमलव एक आ रहा है तो जीरो बार जाएगा, ठीक है, मतलब सौ फिर से आ गया तो सौ मतलब लगभग चार के आसपास ये जाएगा, ठीक है। तो तेरह दशमलव शून्य चार जो है इतना किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली उसको टोटल यात्रा कवर करनी है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। यहां पर हम टोटल दूरी जो है वो कितनी तय हो गई थी फ्रैक्शन में हम देख रहे हैं, बाकी शेष जो बचा हुआ है वो इसके बराबर होगा दस किलोमीटर के बराबर। ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि टोटल दूरी कितनी है। अब देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो average speed से आपका सवाल बनता है, स्पीड एवरेज से। तो स्पीड एवरेज से यदि मैं आपसे पूछूं, एक सवाल सिंपल सा मैं आपसे पूछता हूं, अगर आपको दिया गया है कि कोई व्यक्ति जो है एस वन स्पीड से चला, एस वन स्पीड से कुछ दूरी तय किया, एस टू स्पीड से कुछ दूरी तय किया, एस थ्री स्पीड से कुछ दूरी तय किया, अब आपको average speed निकालना है, average speed निकालना है, तो अब आप बताइए कि इसकी average speed क्या होगी। यदि आप सोच रहे हैं कि इसकी average speed S one plus S two plus S three divided by three होगी, तो ये पूरी तरीके से सही नहीं है, ठीक है। ये कहीं कहीं पे सही होता है, कहां सही होता है वो मैं आपको बता दूंगा आगे, लेकिन एक्चुअली जो है average speed का डेफिनेशन ये होता है, average speed का डेफिनेशन है total distance divided by total time. इस डेफिनेशन को आप पकड़ के रखिए, ठीक है। average speed का डिस्टेंस, औसत चाल क्या होती है, कुल तय की गई दूरी बटा जो कुल समय लगा। तो सवाल में आपको इंफॉर्मेशन या तो डिस्टेंस के लिए दिया जाएगा और टाइम के लिए दिया जाएगा, या तो फिर आपको सवाल में डिस्टेंस और टाइम के अलावा स्पीड और टाइम के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया जा सकता है, या तीसरा कंडीशन ऐसा हो सकता है कि डिस्टेंस और स्पीड के ऊपर आपको इंफॉर्मेशन दिया जाए, ठीक है। तो सपोज करिए कि कोई वस्तु जो है वो D one D two D three distance तय करता है speed S one S two S three में, time T one T two T three respectively में, ठीक है। तो इस स्पीड से चल रहा है क्रमशः इतने दूरी के लिए और इतने समय के लिए। तब यदि आपको निकालने को कहा जाए कि टोटल आप average speed निकालिए, तो पहला प्रश्न बन सकता है जिसमें आपको डिस्टेंस के ऊपर इंफॉर्मेशन हो और टाइम के ऊपर इंफॉर्मेशन हो, तो ऐसे केस में सबसे आसान होता है सॉल्व करना, क्योंकि हमें यह पता है कि average speed का डेफिनेशन होता है टोटल डिस्टेंस, यानी जितना दूरी तय की गई बटे जो टोटल टाइम लगा। तो टोटल डिस्टेंस क्या होता है, टोटल डिस्टेंस हो जाएगा भाई D one plus D two plus D three कहां तक, डी एन तक, बटे में आओगे नीचे टोटल टाइम तो T one plus T two plus T three T N तक, ये आपका हो जाएगा average speed, ठीक, पहला कंडीशन।
औसत चाल के लिए कुल दूरी को जोड़ लेंगे, बटे में कुल समय को ले आएंगे तो आपका आ जाएगा आंसर, यदि आपके सवाल में डिस्टेंस और टाइम के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया है तब। अब सपोज करिए कि डिस्टेंस के ऊपर इंफॉर्मेशन नहीं दिया, सवाल ऐसे फ्रेम किया जा रहा है कि अलग-अलग स्पीड पे चल रहा है अलग-अलग समय के लिए, उस केस में आपका जो है यहां पर ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, क्योंकि अलग-अलग डिस्टेंस निकालने पड़ेंगे और डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम होता है। तो ये जो d1 है, ये d1 का वैल्यू क्या होगा, एस वन टी वन होगा कि नहीं। ये जो d2 है, ये d2 का वैल्यू क्या होगा, d2 का वैल्यू होगा S two into T two होगा कि नहीं होगा। तो टोटल डिस्टेंस फिर से हम निकाल रहे हैं, लेकिन speed into time individual individual multiply करके सारे डिस्टेंसेस निकल गए, उसको जोड़ दिया हमने, टोटल डिस्टेंस आ गया। डिवाइडेड बाय टोटल टाइम हमने जोड़ दिया तो यहां से टोटल टाइम आया। तो total distance divided by total time करने से हमारा average speed निकल के आ जाता है, ठीक। अब यहां से तीसरा प्रश्न बन सकता है आपका सवाल, जब स्पीड के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया जाए और डिस्टेंस के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया जाए, स्पीड और डिस्टेंस के ऊपर यदि इंफॉर्मेशन दिया गया तो आपको average speed कैसे निकालना है, इसके ऊपर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली बात, टोटल डिस्टेंस तो आप डायरेक्टली निकालेंगे ना, क्योंकि हमारा डेफिनेशन यही है, कुल तय दूरी जो है, यानी कि टोटल डिस्टेंस जितना चला गया डिवाइडेड बाय टोटल टाइम जो लगा। अब यहां से यदि टाइम की बारी, टाइम की बात हो रही है तो यहां से टाइम कितना होगा, पहले तो आप बताइए टाइम वन जो है वो टाइम होता क्या है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड होता है, तो D one divided by S one, ठीक। टाइम टू क्या होता है, D two divided by S two. Time three क्या होता है, D three divided by S three, यही होता है। तो इंडिविजुअल टाइम को हमने निकाला, उसको जोड़ा तो टोटल टाइम आ गया और ऊपर टोटल डिस्टेंस आ गया, क्योंकि डिस्टेंस के इंफॉर्मेशन हमको दिया हुआ था। अब मैं आता हूं यहां से कुछ शॉर्ट tricks जो है उसके बारे में मैं आपसे डिस्कशन कर लेता हूं। शॉर्ट tricks लगते हैं, ऐसा नहीं है कि शॉर्ट ट्रिक नहीं लगता, हर जगह पे नहीं लगता, ठीक, कहां कहां पे लगता है उसके बारे में मैं अभी थोड़ी सी बातें आपके साथ कर लेता हूं। शुरुआती तौर पे मैंने आपको कहा कि S one, S two, S three दिया हुआ है, average speed क्या होगा, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि S one plus S two plus S three by three, ऐसा नहीं होता, लेकिन ऐसा एक जगह होता है। कहां होता है वो समझिए। जब सपोज करिए कि यहां पर ये T one equal to T two equal to T three हो जाए, यानी कि बराबर बराबर टाइम के लिए टी वन के लिए, टी टू के लिए और टी थ्री के लिए चलता है, तो ये T one, T two, T three common निकल जाएगा, यहां से ये तीन बन जाएगा। तो इस केस में S one plus S two plus S three by three हो जाएगा average speed. क्लियर है? मतलब कि यहां से आप एक चीज नोट कर लेंगे कि अगर हम बराबर बराबर समय के लिए, ठीक है, अलग अलग गति से चल रहे हैं, मतलब फॉर अगर यहां पर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के लिए चला, मतलब यहां पर टी वन टाइम के लिए चला, यहां T one T two time के लिए चला, यहां पर टी थ्री टाइम के लिए चला, सच दैट ये तीनों के तीनों इक्वल हो गए। ऐसे केस में स्पीड एवरेज जो होगा, ऐसे केस में स्पीड एवरेज जो हो जाएगा वो हो जाएगा S one plus S two plus S three बटा तीन। ठीक है, जब हम तीन स्पीड की बात कर रहे हैं तो आप यहां पर लिखेंगे equal for equal time, equal time के लिए, यानी समान, समान समय के लिए, समान समय के लिए यदि आधारित प्रश्न यदि आपको मिला तब आप डायरेक्टली यहां पर average speed कैसे निकालेंगे, S one plus S two plus S three by three से आप फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर सपोज करिए एस वन और एस टू के दूरी के लिए चल रहा है टाइम टी वन और टी टू के लिए, सच दैट ये टी वन और टी टू इक्वल है, ठीक, और आपको average speed निकालने को कहा गया तो फटाफट क्या कर लेंगे, S one plus S two by two कर लेंगे, ये आपका average speed हो जाएगा क्योंकि यहां पर दो वैल्यूज का आपका एवरेज निकालना है। एक तीसरा कंडीशन और मैं यहां पर डिस्कस कर लेता हूं कि सपोज करिए कोई व्यक्ति एस वन स्पीड से चला, एस टू स्पीड से चला, एस थ्री स्पीड से चला और एस फोर स्पीड से चला। टी वन टाइम के लिए यहां पर, यहां पर टी टू टाइम के लिए, यहां पर टी थ्री टाइम के लिए, यहां पर टी फोर टाइम के लिए, सच दैट ये सारे इक्वल है। इक्वल वाले कंडीशन में स्पीड एवरेज जो होगा वो अर्थमेटिक मीन हो जाएगा, यानी S one plus S two plus S three plus S four divided by four, ये आपका average speed बन जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब यहां से मैं आपको लेकर चलता हूं, जब बराबर दूरी के लिए यानी इक्वल इक्वल डिस्टेंस के लिए कोई व्यक्ति चल रहा है एस वन की स्पीड से एस टू की स्पीड से, तब क्या करना है समझते हैं। देखिए सपोज करिए यहां से एस वन की स्पीड से कोई व्यक्ति चला और एस टू के स्पीड से कोई व्यक्ति चला डी वन डिस्टेंस के लिए और डी टू डिस्टेंस के लिए, ये दोनों इक्वल है। मतलब सपोज करिए कि यहां से यहां तक कोई व्यक्ति डी डिस्टेंस है, यहां पर एस वन की स्पीड से चल रहा है, ठीक, और यहां से यहां तक फिर से डी डिस्टेंस है, यानी बराबर दूरी के लिए अगर कोई व्यक्ति एस वन की स्पीड से चला और एस टू की स्पीड से चला तो यहां जो स्पीड एवरेज होता है ये हार्मोनिक मीन होता है two S one S two divided by S one plus S two, ठीक है, ये आपका हार्मोनिक मीन से आपका एवरेज निकल के आ जाता है। अब यहां पर एक नया टर्म निकल के आ रहा है हार्मोनिक मीन। तो आप पहले तो इसको समझिए कि आप यहां पर इक्वल डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, इक्वल डिस्टेंस पे, ठीक है, समान दूरी की हम बात कर रहे हैं कि यहां पर जब समान दूरी पर आधारित प्रश्न आपको मिले, समान दूरी पर आधारित जब प्रश्न मिले तब आपका average speed क्या हो जाता है, हार्मोनिक मीन हो जाता है। तो यहां पर मैं आपको एक ट्रिक सिखा के रखता हूं कि हार्मोनिक मीन निकलता तो कैसे निकलता है। जैसे स्पीड एवरेज दो के लिए है तो two S one S two divided by S one plus S two, अगर तीन के लिए हुआ तब क्या करेंगे, तो सारी चीजें मैं आपको बता के रखता हूं। देखिए जब दो वाला केस है तो आपको क्या करना है, two divided by S average जो है one by S one plus one by S two हो जाएगा, ठीक। इस ट्रिक को आप ध्यान रखिए। सपोज करिए कोई व्यक्ति है तीन बराबर दूरी के लिए चल रहा है, डी दूरी, यहां पर भी डी दूरी और यहां पर भी डी दूरी, ठीक, तो तीनों के तीनों दूरियां जो है ये बराबर है। पहला वाले दूरी के लिए एस वन स्पीड से चला, दूसरे वाले दूरी के लिए एस टू स्पीड से चला, तीसरे वाले दूरी के लिए एस थ्री स्पीड से चला। यहां से यदि आपको एस एवरेज निकालना है इसका, इस केस में आपका एस एवरेज हो जाएगा थ्री बटा एस एवरेज, ठीक, बराबर हो जाएगा one by S one plus one by S two plus one by S three, ठीक। तो इसमें आप समय बर्बाद मत करिएगा कि आप टोटल डिस्टेंस निकालेंगे और टोटल टाइम निकालने के लिए डी बाई एस वन कर रहे हैं, डी बाई एस टू कर रहे हैं, डी बाई एस थ्री, इसमें आपका टाइम वेस्ट मत करिएगा, तुरंत आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हैं। शॉर्ट ट्रिक सीखने के पहले यह सीखना बहुत जरूरी है कि शॉर्ट ट्रिक लगाएँ तो कहां लगाएँ, ठीक है, क्योंकि आप शॉर्ट ट्रिक अगर यही नहीं सीखे कि शॉर्ट ट्रिक लगाना कहां है और केवल शॉर्ट ट्रिक सीख के रख गए तो कोई यहां पर आपका फायदा नहीं होगा। और सारे सवालों में शॉर्ट ट्रिक नहीं लगता, केवल अगर आप ट्रिक से ही पढ़ते जा रहे हैं मतलब कहीं ना कहीं कुछ गलती हो रही है, आप बेसिक चीजों को नहीं पढ़ रहे हैं। और सवाल जो है आपके एग्जाम में अगर 25 सवाल आ रहे हैं तो 10 से 15 सवाल जो है वो बेसिक से भी आते हैं और 10 से 15 सवाल जो है वो कहीं ना कहीं आपके ट्रिक्स से भी आते हैं। तो दोनों चीजें आपको सीखना बहुत जरूरी है। चलिए अब मैं यहां से आपको ले चलता हूं कुछ क्वेश्चंस में और हम सीखेंगे कुछ क्वेश्चंस। यहां से देखिए पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है। A car travels from A to B at 40 km per hour and returns from B to A at 60 km per hour. Its average speed in the whole journey. तो देखिए एक व्यक्ति जो है, एक कार जो है वो A से B तक जाता है 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, वापस B से A आता है 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। औसत चाल क्या है? तो देखिए सपोज करिए ये, ये पॉइंट है A, ये पॉइंट है B। यहां से जब इधर जाना है तो स्पीड जो है A से B, A से B जाने वाला जो स्पीड है इस व्यक्ति का वो है 40 किलोमीटर प्रति घंटे की। और जब यहां पहुंच गया, यहां से वापस जाता है तो स्पीड जो है बी से ए जाने वाला स्पीड ये है 60 किलोमीटर प्रति घंटे वाली स्पीड। अब आप खुद ही बताइए, जब कोई व्यक्ति ए से बी जाता है और वापस बी से ए आता है तो उसका क्या सेम होगा? डिस्टेंस सेम है, यहां से यहां तक की दूरी सेम है और यहां से वापस जाने की दूरी भी सेम है। तो अगर दूरी सेम हो गई तो यहां हार्मोनिक मीन आपको लगाना है, तो स्पीड एवरेज डायरेक्टली कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा टू इंटू चालीस मल्टीप्लाइड बाय साठ डिवाइडेड बाय चालीस प्लस साठ यानी कि सौ। दो जीरो यहां कट जाएंगे, टू फोर जा एट होता है, एट सिक्स जा फोर्टी एट हो जाएगा किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो यहां पर आप गलती मत कर देना कि S one plus S two कर लो, यहां पर साठ है, यहां चालीस कर लो, जोड़ के आधा कर लो, पचास आ गया, पचास को उत्तर मार्क कर दिए, गलत हो जाएगा। समझिए सवाल को, कहां पे हमें स्पीड एवरेज को हार्मोनिक लगाना है, कहां पे हमें अर्थमेटिक मीन लगाना है, इसको आप समझिए, ठीक है। अब देखिए अगर आपको लग रहा है कि इसमें ऐसा हो गया तो ये तो फॉर्मूला मैंने बता दिया, अब आप लोग सोच रहे होंगे बेसिक से भी बता दीजिए। चलिए बेसिक से भी मैं आपको बता देता हूं कैसे हो रहा है। सपोज करिए कि स्पीड एवरेज का डेफिनेशन को याद करिए। स्पीड एवरेज का डेफिनेशन होता है total distance by total time. तो मान लीजिए यहां से यहां तक का दूरी डी है, तो ए से बी जाने में डी, बी से ए आने में डी, मतलब टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, डी जाने में डी आने में, यानी टोटल डिस्टेंस हो गया टू डी डिवाइडेड बाय, अब जाने का समय क्या हुआ, टाइम का वैल्यू होता है भाई, टाइम का डेफिनेशन है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, ये हमने शुरुआती तौर पे देखा है। मतलब जो ए से बी जाने में टाइम लगेगा वो हो जाएगा डी डिवाइडेड बाय इसकी स्पीड जो कि 40, और जो बी से आने में जो स्पीड लगे टाइम लगेगा वो हो जाएगा डी डिवाइडेड बाय 60, ठीक। यदि इसको सॉल्व करते हैं तो टू डी डिवाइडेड बाय नीचे 120 आएगा, और 120 से काटोगे 40 को तो थ्री डी 60 से काटोगे तो टू डी आएगा। मतलब ये जो वैल्यू है टू डी मल्टीप्लाइड बाय 120 ऊपर और डिवाइडेड बाय यहाँ पर फाइव डी नीचे आ जाएगा, ठीक। अब इसको सॉल्व करिए, बताइए उत्तर क्या है। डी से डी कट गया, 5 से काटोगे तो 24 बार कटेगा, 24 इंटू दो करोगे तो 48 आ जाएगा, 48 किलोमीटर पर आवर। तो ये हो गया बेसिक से, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। जब हमारे पास पता है हमें कि जहां पे शॉर्ट ट्रिक लगाना है तो वहां शॉर्ट ट्रिक लगाइए, जहां बेसिक की जरूरत है वहां पे इस बेसिक को लगाने से पीछे मत हटिएगा, क्योंकि ये बेसिक ट्रिक भी आपको पता होना चाहिए। चलिए, तो फॉर्मूला आपको कभी फेल नहीं करेगा। अगला सवाल दिया हुआ है, a bus travels 150 kilometre in 3 hours and next 2 hours at 60 kilometre per hour, what is the average speed of the bus. यहां से आपको निकालना है कि अगर एक बस जो है 3 घंटे में 150 किलोमीटर यात्रा करती है और अगले 2 घंटे में चालीस साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है तो बस की औसत चाल क्या है। देखिए स्पीड एवरेज का डेफिनेशन याद रख करके रखिए। स्पीड एवरेज का डेफिनेशन होता है कि टोटल जो डिस्टेंस कवर हुआ डिवाइडेड बाय टोटल टाइम जो लगा। सबसे पहले तो यहां पर वो 3 घंटा चला था, यहां पर 2 घंटा चला, यानी टोटल जो टाइम चल, लग रहा है 3 प्लस 2 यानी कि 5 घंटे लग रहे हैं। 3 प्लस 2 यानी कि 5 घंटे लग रहे हैं, यानी कि टाइम जो लगा वो तो 5 घंटे है, डिनोमिनेटर 5 हो गया। अब आप मुझे बताइए दूरी कितनी तय हुई। यहां 3 घंटे में ये 50 किलोमीटर कवर, 150 किलोमीटर कवर किया था तो दूरी तो 150 किलोमीटर है, प्लस इस अगले 2 घंटे में वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चल रहा है। बात समझ में आ रही है? 60 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चल रहा है तो 2 घंटे में 120 किलोमीटर चलेगा, ये आपका 120 आ जाएगा यहां पर। ये समझ में आया स्टेप? डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम, मतलब 60 किलोमीटर का स्पीड है और 2 घंटे के लिए चल रहा है तो 120 किलोमीटर ही तो चलेगा। मतलब यहां पर 150 किलोमीटर पहले चला, 120 किलोमीटर बाद में, मतलब इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना, 270 हो गया। यदि मैं 5 से काटूं तो यहां पर 2 गुना होगा, यानी कि 54 kilometre per hour, 54 kilometre per hour जो है सव-, सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। B is the correct answer for this. Clear है, यहां पे समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल दिया हुआ है, साइकिलिस्ट जो है 24 किलोमीटर चलता है 16 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और फर्दर सा-, अ, सिक्सटी, थर्टी सिक्स किलोमीटर चलता है 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। तो आपको बताना है average speed क्या होगी पूरी जर्नी के लिए। ठीक है, यहां पे दिया हुआ है कि 16 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये 24 किलोमीटर चलता है और 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से साठ किलो, अ, 36 किलोमीटर चलता है। तो आपको ज्ञात क्या करना है कि ये टोटल दूरी कितनी है, ये हमें ज्ञात करनी है। देखिए जब भी इस तरीके का सवाल दिया है तो स्पीड एवरेज निकालने के लिए क्या करना होता है, टोटल डिस्टेंस निकालना होता है। तो यहाँ 24 किलोमीटर चला, यहाँ 36 किलोमीटर चला, तो 24 प्लस 36 करोगे 60 किलोमीटर ओवरऑल हो जाएगा। दूसरी बात, टाइम जो है वो आपको नहीं दिया, तो टाइम इंडिविजुअल निकालना पड़ेगा कि पहला वाला टाइम कितना है, दूसरा वाला टाइम कितना है। तो दूसरा पहला टाइम क्या होगा, 24 डिवाइडेड बाय 16, क्योंकि देखिए टाइम कैसे निकलता है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड से। तो डिस्टेंस बाय स्पीड करोगे तो पहला साइकिलिस्ट जो है 24 किलोमीटर जो ट्रैवल करने में टाइम लगा है वो निकल जाएगा, और यहां से आ जाएगा 36 डिवाइडेड बाय 15। इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, आपका एवरेज आ जाएगा, ठीक है। तो इसको यदि हम देखते हैं, 8 से काटा जाए तो 2 यहाँ पे, यहाँ पे 3 आया, यदि 3 से काटा जाए तो 5 यहाँ पे और यहाँ पे 12, ठीक। दोनों को अगर हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर एलसीएम जो नीचे आ जाएगा वो आ जाएगा 2 और 5 मतलब 10, 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ ऊपर 15 आएगा, ये 2 यहाँ जाएगा तो ऊपर 24 आएगा, ठीक। मतलब जो वैल्यू आ रहा है वो है 60 और ये 100 ऊपर 10 ऊपर चला जाएगा तो 600 बन जाएगा, इन दोनों को जोड़ने पर 39 हो जाएगा, ठीक। यदि इसको सॉल्व करें पूरा तो 13 से काट कटेगा ये 3 बार, ये भी कटेगा 200 बार 3 से, ठीक है। तो वैल्यू कितना आ रहा है, एक बार 13 से, फिर 70 आ रहा है तो 5 बार जाएगा 15 से, फिर 5 टाइम्स आया तो लगभग 4 से थोड़ा छोटा होगा, 52 होता तो पूरा 0.4 हो जाता, लेकिन 50 है तो थोड़ा सा छोटा होगा, मतलब जो ए है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। अब इस सवाल में यदि हमें क्या चाहिए, शॉर्ट ट्रिक चाहिए। अगर शॉर्ट ट्रिक जानना चाहते हैं तो देखिए समझिए यहाँ पर क्या करना होगा, मैं बताता हूं आपको यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक कैसे लगेगा। 16 और 15 दिखा तो 16 और 15 का एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना आएगा 240 आएगा, ठीक। अब यहां पर जो दूरी है 24 और 24 और 36, इसका क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो आ जाएगा दो अनुपात तीन, एलसीएम ले लेंगे दो अनुपात तीन, तो टोटल जो दूरी हो जाएगी वो हो जाएगी दो प्लस तीन यानी कि पांच, पांच मल्टीप्लाइड बाय 240, इसको हमको टोटल दूरी लेना होगा, ठीक। ये हमारा टोटल दूरी हो गया। अब स्पीड एवरेज निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, टोटल दूरी हो गई 5 मल्टीप्लाइड बाय 240 डिवाइडेड बाय, पहले दो यूनिट में यदि इसको बांटेंगे तो आ जाएगा डिस्टेंस, दो यूनिट में इसको डिवाइड करेंगे तो दो इंटू दो सौ चालीस आ जाएगा पहला वाला डिस्टेंस जिसको हम 16 की स्पीड से कवर कर रहे हैं, और दूसरा वाला डिस्टेंस आ जाएगा तीन इंटू दो सौ चालीस डिवाइडेड बाय पंद्रह, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए यहां से, देखिए ज्यादा आसान है ये, 16 से काटोगे तो 15 यहां पे आएगा, 15 से काटोगे तो 16 यहां पे आएगा, मतलब 5 इंटू दो सौ चालीस ऊपर, नीचे यदि देखेंगे तो यहां पर 30 प्लस अड़तालीस, 30 प्लस अड़तालीस मतलब 78 आ रहा है। इसको यदि सॉल्व करते हैं, 6 से काटोगे तो 13 यहां पे आएगा, 6 से काटोगे इसको तो बी, आ, तो यहां पर 40 आएगा, ठीक, 40 आएगा, मतलब टोटल जो वैल्यू फिर से वही आ रहा है 200 डिवाइडेड बाय 13। आप चाहें तो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं शॉर्ट ट्रिक लगा के, या फिर आप चाहें तो जो पहला अप्रोच मैंने आपको बताया वो आपको फेल नहीं करेगा। कई बार एग्जाम में ये सारी चीजें याद रखना मुश्किल होती है, तो ज्यादा आसान है, उससे भी आपका ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा समय में, बेसिक अप्रोच से भी आप फटाफट कैलकुलेट करेंगे, सेम वैल्यू आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। A man completes his journey in 8 hours. He covers half of the distance at 20 km per hour and rest at 30 km per hour. The length of the journey is. एक आदमी 8 घंटे में अपनी यात्रा पूरी करता है, वह आधी दूरी को 20 किलोमीटर प्रति घंटे की और बाकी आधी को 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कर, पूरी करता है, तो यात्रा टोटल कितनी है? देखिए सपोज करिए, अब सब समझिए यहां से मैंने अभी तक आपको क्या बताया, स्पीड एवरेज जो होता है ये होता है total distance ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल टाइम। अब आप अपने कॉमन सेंस को यूज करिए और समझने की कोशिश करिए कि यहां से जब हमसे सवाल पूछ रहा है टोटल टाइम के ऊपर, और क्या मेरे पास ट्रिक है कि मैं स्पीड एवरेज को फटाफट कैलकुलेट कर सकूं, क्योंकि देखिए हाफ ऑफ द डिस्टेंस, जब ये आधी दूरी को इतने के स्पीड से चला और आप बचे हुए आधे को इतने दूरी से चला, मतलब बराबर बराबर दूरी पर, बराबर बराबर दूरी पर जब स्पीड एवरेज निकालना है तो हम ये बात जानते हैं, और हमें टोटल डिस्टेंस निकालने को दिया हुआ है, टोटल टाइम दिया हुआ है। तो आप क्या ऐसा नहीं लिख सकते कि टोटल जो डिस्टेंस ट्रेवल करना है इसे, टोटल डिस्टेंस जो ट्रेवल करना है वो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा speed average multiplied by total time. क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? क्योंकि मेरे पास यहां पर स्पीड एवरेज निकालने का एक शॉर्ट ट्रिक है, जब बराबर बराबर दूरी पर इक्वल इक्वल टाइम यानी कि डिस्टेंसेस पर जब कोई व्यक्ति अलग अलग स्पीड से चलता है तो वहां हार्मोनिक मीन से हम एवरेज निकाल सकते हैं। तो 2 multiplied by S one S two यानी बीस इंटू तीस, बीस इंटू तीस डिवाइडेड बाय यहां पे पचास आ जाएगा, और मल्टीप्लाई किससे करना है, टोटल टाइम से, जो कि कितना है 8 घंटे। ठीक, बताइए इसका उत्तर कितना आ जाएगा। यदि मैं इस जीरो जीरो को काट दूं, 5 से काटोगे तो यहां पर 4 आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये 8 इंटू तीन करोगे तो 24 और यहां पे 8 आ रहा है। ठीक है, तो 8 मल्टीप्लाइड बाय 24 करना है। यदि 25 होता तो 200 हो जाना था, लेकिन 24 है तो 200 में 8 कम होगा, मतलब 192 किलोमीटर्स आ जाएगा इसका उत्तर, डी सवाल का सही उत्तर। तो शॉर्ट ट्रिक लगाना है तो शॉर्ट ट्रिक लगाने से पहले सीखिए कि शॉर्ट ट्रिक लगाना कहां पे है। हर जगह पे speed average equal to two S one S two by S one plus S two नहीं होता है। आपको समझना होगा कि ये वही लगता है जब बराबर बराबर दूरी पर अलग अलग समय यानी कि अलग अलग स्पीड से कोई व्यक्ति भाग रहा है, वहां पे आपका speed average two S one S two divide by S one plus S two जरूर लगाना है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां दिया हुआ है, a man makes 4 trips of equal distances. His speed in the first trip was 60 kilometer per hour and in each of the subsequent trips his speed was half of the previous. What is the average speed in kilometer per hour of the man in these 4 trips? अब देखिए फिर से इक्वल समान दूरी के ऊपर आधारित प्रश्न है। समान दूरी की या, 4 यात्राएं करता है, पहली यात्रा में उसकी स्पीड जो है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, और बाद के प्रत्येक में अपने पिछले यात्रा की जो गति है, जो गति उसके पिछले यात्रा में थी उसके आधी हो जाती है अगले यात्रा में। इन 4 यात्राओं में आदमी, आदमी की औसत क्या चाल है किलोमीटर प्रति घंटे में निकालनी है। तो आपको मैंने एक बात बता के रखा हुआ है कि जब भी बराबर डिस्टेंसेस पर कोई व्यक्ति अलग-अलग स्पीड से चलता है तो यहां पर आपको शॉर्ट ट्रिक लगाने से पीछे नहीं हटना है। यानी यहां आप हार्मोनिक मीन लगाएंगे तो 4 डिवाइडेड बाय डायरेक्टली क्या करेंगे, 4 डिवाइडेड बाय स्पीड एवरेज, जो कि क्या होता है one by S one plus one by S two plus one by S three plus one by S four. इस चीज को आप लगाने से पीछे मत हटिए। ठीक है, जब इक्वल डिस्टेंसेस पर कोई व्यक्ति चल रहा है, 4 बार आया तो 4 बाय स्पीड एवरेज है, 3 बार आएगा तो 3 बार स्पीड एवरेज, 2 बार आएगा तो 2 बार स्पीड एवरेज। ठीक, तो यहां से डायरेक्टली स्पीड एवरेज निकालना है तो 4 डिवाइडेड बाय स्पीड एवरेज बराबर कितना होगा, पहली बार में 60, दूसरे बार में 60 का आधा, 60 का आधा करोगे तो दो ऊपर चला जाएगा ना, 60 का आधा करने पर दो ऊपर चला जाएगा। अगले बार इसका आधा और, तो 60 दो बटे साठ का आधा करोगे तो दो फिर से ऊपर चला जाएगा, चार टाइम्स हो जाएगा। अगले बार जो है 60 का इसका आधा करोगे तो 60 डिवाइडेड बाय आधा करोगे तो दो फिर से ऊपर चला जाएगा, आठ टाइम्स हो जाएगा। तो सिंपल सी लैंग्वेज में एलसीएम जो नीचे बन रहा है वो बन रहा है 60 का, एलसीएम जो नीचे बन रहा है वो 60 का बन रहा है और न्यूमरेटर में सारी चीजें एडअप हो जानी है, प्लस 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 और ऊपर नीचे यहां पर 60 आ जाएगा एलसीएम। ठीक, क्लियर है ये वाला स्टेप। इसको सॉल्व करेंगे, एक प्लस दो प्लस चार प्लस आठ, दो प्लस आठ हो गया दस, चार प्लस एक हो गया पंद्रह, मतलब ये जो टोटल वैल्यू है ये पंद्रह हो गया। ठीक, एक प्लस दो तीन प्लस चार सात और यहाँ पे पंद्रह आ गया। पंद्रह जो है इस साठ को चार बार काट देगा, मतलब चार इंटू चार हो गया, स्पीड एवरेज जो है वो सोलह आ जाएगा। कितना टाइम लगेगा बताइए। अगर आपको ये ट्रिक पता है कि यहां पर जब बराबर दूरी पर कोई व्यक्ति अलग-अलग स्पीड से चल रहा है तो वहां पर जो average speed होता है वो इसके हार्मोनिक मीन के जैसा होता है। तो हार्मोनिक मीन निकालना सीखिए और यहां से स्पीड एवरेज फटाफट कैलकुलेट करिए इक्वल डिस्टेंसेस पे। अगर अलग-अलग डिस्टेंसेस पे दिया हुआ है तो उसके लिए भी मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया, बट ज्यादा आसान है कि आप यहाँ पर बेसिक जो आपका डेफिनेशन है उसको पकड़ के रखिए, क्योंकि एग्जाम के प्रेशर में कई बार शॉर्ट tricks याद नहीं आते, तो फटाफट आपके बेसिक ट्रिक से भी कैलकुलेट हो जाएगा। Excluding stoppages, the speed of a bus is 80 kilometer per hour. Including stoppages, it is 60 kilometer per hour. How many minutes does the bus stop per hour? देखिए बहुत स्टैंडर्ड पैटर्न क्वेश्चन है और कई बार ये सवाल आपके एग्जाम में आ चुका है, आगे भी आने की चांसेस रखता है। पहला सवाल है तो मैं आपको बेसिक अप्रोच से बता देता हूं, फिर मैं इसका फॉर्मूला बता दूंगा कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, और हर बार हम इसको फॉर्मूले से ही सॉल्व करेंगे। देखिए यहां दिया हुआ स्टॉपेज छोड़कर बस जो है वो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है, स्टॉपेज सहित जो है उसकी औसत चाल इतनी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की हो जाती है। यदि बस प्रति घंटे में कितने मिनट रुकती है हमें बताना है। मतलब देखिए बस की एक्चुअल चाल क्या है, बस जब भी चलती है तो बस 80 के स्पीड से चलती है, 60 उसकी स्पीड नहीं है। उसकी स्पीड 60 इसलिए हो गई क्योंकि देखिए भाई स्पीड एवरेज क्या होता है, स्पीड एवरेज होता है distance divided by total time, total distance divided by, यानी ये टोटल डिस्टेंस है और ऊपर और नीचे आ जाएगा टोटल टाइम, ठीक। तो total distance divided by total time जो होता है ये हमारा स्पीड एवरेज होता है। अब यहां से आप समझिए कि यहां पर स्पीड एवरेज 60 क्यों हुआ। एक्चुअली जब बस चलती है तो वो 80 के स्पीड से ही चलती है, लेकिन क्योंकि वो रुकती है बीच बीच में, उस रुकने वाले समय में इसकी स्पीड जीरो हो जाती है और टाइम जो है आपका बढ़ जाता है। टाइम बढ़ने की वजह से average speed जो है वो 60 का हुआ। बस की एक्चुअल स्पीड 60 नहीं है, बस जब चलती है तो 60 80 के स्पीड से चलती है। इस चीज को आपको समझना होगा। मतलब देखिए एक घंटे की यदि मैं बात करूं, क्योंकि हमें यहां पर पर आवर निकालना है तो हम एक घंटे की बात करेंगे। एक घंटे में अगर यहां पर बस चलती है एक्चुअल स्पीड से तो 80 किलोमीटर चलेगी, और अगर स्टॉपेज के साथ चलती है तो 60 किलोमीटर चलेगी। मतलब अगर मैं दोनों का डिफरेंस देखूं, अगर मैं दोनों का डिफरेंस देखूं तो 20 किलोमीटर का नुकसान हो रहा है। ये आपका लॉस डिस्टेंस है।
लॉस डिस्टेंस है, यानी इतना डिस्टेंस का आपको यहां पर नुकसान हो रहा है क्योंकि बस रुक रही है। और अगर आपको पूछा जाए कि एक घंटे में कितने देर रुकी, तो time is equal to distance by speed होता है। डिस्टेंस हो गया आपका 20 किलोमीटर का नुकसान, और ये 20 किलोमीटर है रुकने वाला डिस्टेंस, यानी कि इतना आप, आ, वेस्ट कर रहे हैं टाइम को। तो अगर यहां पर टाइम आपको निकालना है तो 20 किलोमीटर वेस्ट करने के लिए आपका स्पीड डिवाइड कर दोगे तो आपका टाइम आ जाएगा, यानी 80 किलोमीटर वाली स्पीड से यदि मैं इसको डिवाइड करूं तो यहां पर वन बाय फोर आएगा, one by four of an hour. One by four of an hour का मतलब साठ बाय चार मिनट, क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होता है, तो 15 मिनट जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, 15 मिनट जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बातें। अब देखिए यहां पर यदि आपको एग्जाम में डायरेक्ट इसको सॉल्व करना है, एक लाइन में सॉल्व करना है, तो डायरेक्ट आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे। ठीक है, 60, ठीक, यहां पर हम क्या निकाल रहे हैं, मिनट्स जो पर आवर बस रुक रहा है। 60 से मल्टीप्लाई कर दोगे क्योंकि 60 मिनट में आपको यहां पर निकालना है। ठीक, इसके बाद 1 माइनस जो इसकी रुकने वाली स्पीड है वो 60 डिवाइडेड बाय जो इसकी एक्चुअल स्पीड है 80, बस इतना ही करना है। इतने करने पर आपको उत्तर आ जाएगा। ठीक, तो यहां से इसको सॉल्व करिए, ये आपका 3/4 हो जाएगा। 3/4 मतलब एक माइनस थ्री बाई फोर करोगे तो 60 इंटू ये एक बटा चार हो जाएगा। 4 से काटने पर ये 15 आ रहा है, यानी 15 मिनट के लिए बस रुकती है हर एक घंटे में। ठीक, तो फॉर्मूला आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो फॉर्मूला नोट डाउन कर लीजिए। इस फॉर्मूला के तहत आप फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं। Waiting time in minutes per hour जो है 60 into one minus speed including stoppage divided by speed excluding stoppage, यानी प्रतीक्षा का समय मिनट प्रति घंटे में अगर सवाल आ गया तो 60 एक माइनस गति जो ठहराव सहित है बटे में आ जाएगा गति जो ठहराव से को छोड़कर जो गति है, इससे आपका फटाफट आंसर आ जाएगा। ठीक, एक सवाल और मैं यहाँ पे फटाफट करके बताता हूं आपको। जैसे यहां पर बताया गया ट्रेन जो है, यहां पर एक ट्रेन दिया हुआ है जो कि विदाउट स्टॉपेज यहां पर 65 किलोमीटर की स्पीड से चलती है और विथ स्टॉपेज यहां पर 52 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। तो कितने मिनट में ये रुकती है एवरेज पर आवर आपको निकालना है। एक स्पीड 65 की है, दूसरी 52 की है, तो आपका आंसर डायरेक्टली आ जाएगा 60 into one minus fifty two divided by sixty five. 13 से काटोगे तो ये चार बटा पांच होगा, मतलब ये एक्चुअली 60 into one minus four by five ही तो है। वन माइनस फोर बाय फाइव का मतलब वन बाय फाइव होगा। 5 से इसको काटोगे तो 12 मिनट आएगा। 12 मिनट प्रति घंटे जो है ये बस यानी कि जो ट्रेन है ये रुक रही है। ठीक है, समझ में आ गया इस तरीके से सवाल को कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A farmer travels 61 kilometer in 9 hours, partly by foot and partly at the rate of 4 kilometer per hour and partly on bicycle at the rate of 9 kilometer per hour. What is the distance traveled in kilometer on foot? एक किसान जो है 9 घंटे में 61 किलोमीटर की दूरी तय करता है। उन्होंने चार किलोमीटर की गति से पैदल और नौ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से साइकिल में यात्रा की। अब आपको बताना क्या है, पैदल कितने किलोमीटर की दूरी जो है ये पैदल तय किया, इसने बताना है। देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, ठीक है। अगर बेसिक से सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा, जैसे कि बेसिक अप्रोच मैं आपको बता देता हूं, लेकिन यहां पर हम बेसिक अप्रोच नहीं लगाएंगे, फटाफट हम इसको कैलकुलेट करेंगे। पहले समझ लीजिए बेसिक अप्रोच क्या होना चाहिए। 61 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, मतलब यहां से यहां तक मान लीजिए 61 किलोमीटर, इस दूरी को तय करने में उसे जो टाइम लगा वो लगा 9 घंटे का, 9 आवर्स का, ठीक है। अब यहां से कुछ दूरी जो है वो साइकिल से चला, फुट से चला, और मान लेते हैं कि ये फुट में x kilometre चला, इस x kilometre का वैल्यू हमें निकालने को कहा गया, और इसका स्पीड जो यहां पर था वो 4 किलोमीटर प्रति घंटे वाली स्पीड थी, तो यहां पर 4 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ये पैदल चल रहा है, फुट से चल रहा है, ठीक। और यहां से जो यहां तक जो डिस्टेंस है, अब बताइए ये डिस्टेंस कितना होगा। अब खुद ही सोचिए, अगर टोटल 61 है तो यहां पर x चला गया तो 61 माइनस एक्स की दूरी बचेगी, ये बाइसाइकिल वाली डिस्टेंस है, और ये 9 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है, 9 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड, तो 9 घंटे में पूरा तय हो रहा है। अब सपोज करिए कि ये टोटल जो टाइम है 9 घंटे है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है। मतलब आपको सवाल में ये दिया हुआ है जो टाइम ए से बी तक लगा प्लस जो टाइम लगा बी से सी तक कवर करने में, ये पूरा कितना है तो 9 घंटे। और टाइम इक्वल टू क्या होता है, टाइम इक्वल टू होता है distance divided by speed, distance divided by speed, यही होता है टाइम, यानी दूरी बटे चाल करोगे तो यहां से आपका समय निकल के आ जाएगा, यही होता है। अब यहां से अगर टाइम ए से बी निकालना है, ए से बी निकालना है, तो देखिए ए से बी में आपकी जो दूरी है वो एक्स की है और आपका स्पीड 4 की है, मतलब एक्स बटा चार होगा कि नहीं होगा। प्लस बी से सी जाना है तो 61 माइनस एक्स जो है हमारा, 61 माइनस एक्स जो है, 61 माइनस एक्स हमारा डिस्टेंस है और हमारा जो स्पीड है वो 9 है, इक्वल टू 9 होगा। अब यहां से स्मार्टली आप ऑप्शन चूज करिए, ऐसा ऑप्शन चूज करिए जो इसको काटे, क्योंकि देखिए यहां इंटीजर वैल्यू अगर लाना है, राइट हैंड साइड में आपको इंटीजर वैल्यू लाना है, तो ऐसा कोई ऑप्शन सोचिए जो यहां पर आपको इंटीजर वैल्यू दे। तो मेरे को समझ में आ रहा है कि मैं अगर 16 लूं यहां पर, अगर मैं यहां पर 16 लूं तो ये 4 बन जाएगा, 16 बटे चार, प्लस ये बन जाएगा भाई 45, 45 बटे 9 करूंगा तो 5 बन जाएगा, मतलब कि 16 से आंसर तुरंत सॉल्व हो जा रहा है, तो बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। पूरा सॉल्व करने मत जाइए इसको, पूरा सॉल्व करोगे टाइम काफी वेस्ट होगा। तो बेसिक अप्रोच में भी आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना है कि आप कहां पर जाके अपने कैलकुलेशन को रोके। ऑप्शन का भरपूर यूज करिए, ठीक है, ऑप्शन से आपके क्वेश्चंस फटाफट सॉल्व होते हैं, तो ऑप्शन को यूज करना मत भूलिए। अब देखिए मैं आपको बताता हूं यहां पर इसका बेसिक अप्रोच क्या हो सकता है। बेसिक अप्रोच सीखने के लिए समझिए यहां पे क्या करना है हमें।
देखिए, मैंने आपको शुरुआती तौर पे बता के रखा है कि एलिगेशन जो है, एलिगेशन एक ऐसा अप्रोच है जिसको आप सीख तो जाओगे लेकिन ये समझना मुश्किल होता है कि कहां कहां पे लगाएं। उसके लिए मैंने आपको बताया था वेटेड एवरेज जहां जहां पे लगता है वहां वहां पे एलिगेशन लगता है। तो यहां पर एलिगेशन लग जाएगा क्योंकि ओवरऑल आपका average speed 61/9 है। जब ये पैदल चलता है फुट पे तो इसका स्पीड 4 किलोमीटर पर आवर है, और जब ये साइकिल से चलता है तो इसका स्पीड जो है ये है 9 किलोमीटर पर आवर। देखिए खुद ही देखिए आप यहाँ पर स्पीड एवरेज जो है इसका फॉर्मूला होता है total distance divided by total time. तो जब आप एलिगेशन लगा रहे हैं स्पीड एवरेज पे तो जो रेशियो निकल के आएगा वो टोटल टाइम का यानी टाइम का रेशियो निकल के आएगा। अब आप बताइए इसको कैसे सॉल्व किया जाए। अगर मैं इसको और इस पे एलिगेशन लगाऊं तो इस तरफ आप लिखेंगे nine minus sixty one by nine और दूसरे तरफ आपको लिखना होगा sixty one by nine minus का 4। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर 81 माइनस सिक्सटी वन होगा, 81 माइनस सिक्सटी वन मतलब बीस बटा नाइन, और अनुपात में यहाँ पर 9 ऊपर जाएगा तो 36 आ जाएगा, 36, मतलब 36 माइनस करने जाओगे 61 से तो 25 बाय नाइन आएगा। मतलब रेशियो कितना हो गया, रेशियो आपका जवाब होगा 9 से 9 कट गया, 20 से इसको काटोगे तो यहाँ पर चार अनुपात पांच आ रहा है। ये चार अनुपात पांच किसका रेशियो है, तो ये टाइम का रेशियो है, क्योंकि जब एवरेज पे एलिगेशन निकलता था तो यहाँ पर नंबर्स का रेशियो आता था, अब जब स्पीड पर एलिगेशन लगा रहे हैं तो यहाँ पर टाइम का रेशियो निकल के आएगा। ये चार अनुपात पांच में अगर 9 को बांटोगे, क्योंकि 9 घंटे टोटल है, मतलब यहां पर वो 4 घंटे चला होगा और यहां पर ये 5 घंटे चला होगा। अब आपको जो वैल्यू निकालना है वो आप निकाल सकते हैं। आपको क्या निकालना था, आपको निकालना था कि फुट में कितना चला। तो डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। हमारा जो स्पीड है वो 4 है और टाइम यहाँ पर 4 है, तो 4 इंटू 4 कर लीजिए, क्योंकि डिस्टेंस होता है गति गुणे समय और दोनों 4 है तो मल्टीप्लाई करने पर 16 किलोमीटर उत्तर आ जाएगा। तो ये हमारा और तेज तरीका है एलिगेशन से, जिसको आप यहाँ पर लगाकर सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, चलिए, तो मैंने इसी तरीके से डिजाइन किया पूरे कोर्स को कि पहले आपको क्या देना है, बाद में आपको क्या देना है, क्योंकि एलिगेशन मैंने पहले बताया था और जब यूज करने की बारी आ रही है तो ये सारी चीजें बाद में होनी चाहिए। ठीक है, यही नहीं रेशियो को भी मैंने पहले कवर किया है, क्योंकि अभी हम आगे रेशियो सीखेंगे, इसमें बहुत सारी जगह पे रेशियो यूज होता है। देखिए, a flight takes 1 hour more than flight B to travel 720 kilometre. Due to engine trouble the speed of flight becomes 5/6 of the times the actual speed. So it takes 36 minutes more than flight A to complete the same journey. What is the speed of flight A? देखिए, इस सवाल को करने के पहले जैसे कि मैंने आपको बताया, रेशियो मैंने आपको पहले बता के रखा है, तो यहां पर पहले समझ लेते हैं कि रेशियो का अप्रोच क्या है, क्यों हमें आवश्यकता है, उसके बाद फिर हम यहां पर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो आइए समझते हैं यहां पर रेशियो अप्रोच और उसको कैसे यूज करना है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो तीन चीजें हैं, तीनों चीजें एक एक करके समझते हैं।
तो तीन चीजें हैं। देखिए, सबसे पहली बात मैंने आपको बता के रखा हुआ है कि speed equal to distance upon time होता है, ठीक, ये हमने बता के रखा हुआ है आपको। और दूसरा फॉर्मूला हमने देखा था कि, अ, टाइम के ऊपर रिलेटेड कि टाइम बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, ठीक, ये दो फॉर्मूले हमने देखे थे। तीसरा फॉर्मूला हमने देखा था कि डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, तो स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम होता है। ये तीन फॉर्मूले हमने देखा हुआ है। अब देखिए एक एक करके सारी चीजें समझते हैं। तीन चीजें हैं, एक है speed constant, एक है distance constant, एक है time constant. तो सबसे पहले हम बात करेंगे distance constant वाला केस। distance constant यानी समान दूरी, समान दूरी। देखिए सवाल में आपको नहीं दिया रहता है कि समान दूरी वाला प्रश्न है, आपको इंटरप्रेट करना होगा कि कौन सा केस है, क्या यह समान दूरी वाला केस है, कि समान समय वाला केस है, कि समान गति वाला केस है। तीनों चीजें आपको इंटरप्रेट करना आना चाहिए, ठीक। जैसे कि सपोज करिए कि कोई व्यक्ति या दो कारें हैं, एक कार सिटी ए से सिटी बी जा रहा है और दूसरा कार सिटी ए से सिटी बी जा रहा है। अभी मैंने जो प्रश्न दिखाया था आपको थोड़ी देर पहले, वो भी आप दो फ्लाइट की बात हो रही है, तो दोनों फ्लाइट जो है एक ही दूरी तय कर रही है। जिसकी गति ज्यादा होगी उसको कम समय लगेगा और जिसकी गति कम होगी उसको ज्यादा समय लगेगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए यहाँ पर स्पीड और टाइम एक दूसरे के व्युत्क्रम हो जाते हैं जब distance constant है। तो स्पीड किसका व्युत्क्रम हो जाएगा, टाइम का व्युत्क्रम हो जाएगा। अब व्युत्क्रमानुपाती होने का मतलब रेसिप्रोकल यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होने का मतलब मैंने रेशियो प्रोपोर्शन में कवर करके रखा है। इसका मतलब यही होता है कि अगर स्पीड वन अनुपात स्पीड टू जो है, सपोज करिए कि ये दो अनुपात तीन है, तो टाइम वन अनुपात टाइम टू जो होगा इसका व्युत्क्रम हो जाता है। व्युत्क्रम करने का मतलब आधा और एक तिहाई, आधा और एक तिहाई, जिसको हम डायरेक्टली यहाँ तीन भेजकर दो यहाँ पर भेजकर इसका रिवर्स रेशियो लिख सकते हैं। इसका रिवर्स रेशियो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन अनुपात दो, ठीक। डायरेक्टली रिवर्स रेशियो लिख सकते हैं दो वाले केस में, लेकिन तीन वाले केस में रिवर्स लिखने की गलती मत करना, व्युत्क्रम लेना होगा, उसके बाद ही आप इसको कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया distance constant वाले केस पर स्पीड एक दूसरे के व्युत्क्रम हो जाते हैं, यानी अगर दो अनुपात तीन स्पीड का रेशियो है तो टाइम का रेशियो तीन अनुपात दो हो जाएगा। क्लियर है? मतलब बराबर दूरी कवर करने के लिए पहला व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति दो अलग-अलग स्पीड से यदि भाग रहे तो जो व्यक्ति ज्यादा तेजी से भागेगा उसको कम समय लगेगा, जो व्यक्ति कम तेजी से भागेगा उसको ज्यादा समय लगेगा, ठीक, इतनी सी बात। अब सेकंड केस, ये पहला कंडीशन हो गया। दूसरा कंडीशन समझिए, सेकंड कंडीशन मैं यहां पे लिख लेता हूं। सेकंड कंडीशन हम डिस्कस करेंगे कि जब speed constant है, कांस्टेंट स्पीड है, speed constant है, ठीक है, समान गति से, यानी कि speed constant है आप लिख सकते हैं, मतलब कि समान गति, समान गति से यदि दो व्यक्तियाँ भाग रहे हैं, ठीक है, सपोज करिए कि पहला वाला भी 50 किलोमीटर की स्पीड से भाग रहा है, दूसरा वाला भी 50 किलोमीटर की स्पीड से भाग रहे हैं, दोनों के दोनों 50 किलोमीटर की स्पीड से भाग रहे हैं, 50 किलोमीटर प्रति घं-, प्रति घंटे की स्पीड से, या बाइक चला रहे हैं 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। तो आप समझिए कि अगर कोई व्यक्ति 2 घंटे के लिए स-, क-, अ, मतलब कि बाइक चलाता है तो वो 100 किलोमीटर कवर करेगा, दूसरा व्यक्ति 3 घंटे के लिए बाइक चलाता है तो 150 किलोमीटर। मतलब जो अनुपात समय का हो जाएगा वही अनुपात डिस्टेंस का हो जाएगा। इस चीज को आप समझिए यहां से कि अगर स्पीड इक्वल है, ये स्पीड इक्वल है, तो समय और डिस्टेंस यानी कि डिस्टेंस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा टाइम के। मतलब डी वन अनुपात डी टू यदि दो अनुपात तीन है तो टाइम वन अनुपात टाइम टू भी दो अनुपात तीन होगा। मतलब जो व्यक्ति ज्यादा देरी के लिए भागेगा वो व्यक्ति ज्यादा दूरी क-, तय करेगा, जो व्यक्ति कम दूरी के लिए भागेगा वो कम दूरी तय करेगा। क्लियर है सेकंड वाला कंडीशन। अब आते हैं भाई तीसरे कंडीशन में। तीसरा कंडीशन आप लोग समझ चुके होंगे। पहली बार में मैंने क्या किया, तो पहली बार में मैंने, अ, डिस्टेंस को कांस्टेंट किया, दूसरे वाले में मैंने टाइम को, सा-, अ, स्पीड को कांस्टेंट किया। अब थर्ड कंडीशन बनेगा time constant. जब time constant है तो आप समझिए यहां पर समान समय के लिए, समान समय के लिए जब दो व्यक्तियाँ भागते हैं, मतलब कि सपोज करिए कि पहला व्यक्ति जो है वो भी 4 घंटे के लिए भाग रहा है और दूसरा व्यक्ति जो है वो भी 4 घंटे के लिए भाग रहा है, यानी दोनों के दोनों 4-4 घंटे के लिए भाग रहे हैं। अब जो 10 किलोमीटर वाली स्पीड होगी जिसकी, वो तो 40 किलोमीटर भाग पाएगा, लेकिन जो यहाँ पर 30 किलोमीटर वाली स्पीड रखेगा वो 4 घंटे में 120 किलोमीटर भाग जाएगा। मतलब कि टाइम जैसे ही कांस्टेंट हो गया, टाइम जैसे ही कांस्टेंट हो गया, तो टाइम जैसे ही कांस्टेंट होता है तो डिस्टेंस जो होता है ये समानुपाती हो जाता है स्पीड का। मतलब स्पीड 1 अनुपात स्पीड 2, यदि यहाँ पर तीन अनुपात चार है तो डिस्टेंस 1 अनुपात डिस्टेंस 2 भी क्या होगा, तो ये भी हो जाएगा भाई इतना ही सेम रेशियो रखेंगे, ये थ्री रेशियो फोर रखेंगे। इन तीन चीजों को आप अपने कॉपी पर अच्छे से नोट्स बना के रखिए कि कांस्टेंट डिस्टेंस पे क्या होता है, कांस्टेंट डिस्टेंस पे आपका स्पीड भी उत्क्रमानुपाती हो जाता है टाइम का, तो जो स्पीड ज्यादा रखेगा उसका टाइम कम लगेगा। अगर डिस्टेंस और टाइम की बात करें इक्वल स्पीड्स पे तो डिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा टाइम का। अगर time constant रखें तो डिस्टेंस और स्पीड जो है ये एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हो जाएँगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएँगे। ठीक, इन चीजों को आप अच्छे से नोट्स बनाइए। अब वापस आते हैं इस सवाल में और समझते हैं यहाँ पर दिया है तो क्या दिया हुआ है। Flight A usually takes 1 hour more than flight B, मतलब टाइम जो ए को लगता है वो टाइम बी से कितना ज्यादा है, तो 1 घंटा ज्यादा है। और जो डिस्टेंस है वो 72 किलोमीटर, 7200 किलोमीटर, मतलब जो टोटल दूरी तय करनी है ये 7200 किलोमीटर की दूरी तय करनी है। ठीक, मान लेते हैं सिटी एक्स से सिटी वाई जा रहे हैं। ठीक, चलिए इसके बाद बोल रहा है due to engine trouble speed of flight B becomes five by six.
of its actual, so it takes 36 minutes more than flight A to complete the same journey. अब यहां पर जो है बी का स्पीड कम हो गया, स्पीड कम होने की वजह से टाइम जो बी को लग रहा था वो टाइम ए से कितना ज्यादा हो गया, तो 36 मिनट ज्यादा हो गया, 36 मिनट ज्यादा, ठीक। अब इस पिछले वाले को मैं थोड़ा रिवर्स तरीके से लिख लेता हूं। अगर ए को बी से एक घंटा ज्यादा लग रहा है, मतलब टाइम बी जो लग रहा था वो टाइम ए से एक घंटा कम लग रहा था, ऐसा भी तो लिखा जा सकता है। एक घंटे का मतलब 60 मिनट, क्योंकि दोनों तरफ सेम यूनिट रहे तो ज्यादा आसान रहेगा बातें समझने के लिए। अब इसको मैं मान लेता हूं टीबी वन, इसको मैं मान लेता हूं टीबी टू, क्योंकि ये पहला कंडीशन है और ये दूसरा कंडीशन है। अब आप बताइए कि स्पीड में क्या रेशियो बनेगा। देखिए मेरा काम यहां पर है कि फ्लाइट ए का, फ्लाइट ए का स्पीड निकालना। फ्लाइट ए का स्पीड निकालने के लिए आपके पास डिस्टेंस है, अगर आपके पास टाइम निकल जाए कि वो कितने देर में पूरा कर रहा है तो यहां से हमारा स्पीड निकल के आ जाएगा। इसके लिए क्या दिया हुआ है कि स्पीड जो है, मतलब यहां से आपको यह समझना होगा कि स्पीड ऑफ बी वन अनुपात स्पीड ऑफ बी टू आपको दिया हुआ है, यानी कि अगर पहले स्पीड एक यूनिट का था तो अब स्पीड पांच अनुपात पांच बटा छह हो गया, क्योंकि फाइव बाय सिक्स गुने हो रहा है ना, तो वास्तविक गति जो भी है उसका पांच बटे छह गुना हो जाता है। मतलब अगर एक की स्पीड यहाँ है तो यहाँ पांच बटे छह हो जाएगी। मतलब इस छह को मैं दूसरे तरफ लेकर ऐसा भी कह सकता हूं कि अनुपात जो है स्पीड का वो सिक्स रेशियो फाइव है। मतलब यहां से आपको समझना होगा कि time B one ratio time B two जो है ये उल्टा होना चाहिए, फिर तो फाइव इज टू सिक्स होना चाहिए। अरे भाई अगर दो व्यक्ति बराबर बराबर, यानी कि ये टाइम बी वन, ये जो, अ, फ्लाइट बी है ये यूजुअली कितना कवर करता है, सेवेंटी टू हंड्रेड किलोमीटर, तो distance constant वाला केस है, distance constant है तो स्पीड में जो रेशियो बनेगा टाइम में उल्टा हो जाएगा। अब जैसे ही आप समझिए यहां पर आपको एक यूनिट ज्यादा लगा, एक यूनिट ज्यादा लगा, इस एक यूनिट में कितना ज्यादा लग रहा है, पहले तो आप एक घंटा पहले पहुंच रहे थे, आप 36 मिनट बाद, मतलब 30 मिनट बाद, 36 मिनट बाद पहुंच रहे हो, मतलब एक यूनिट का वैल्यू जो है ओवरऑल 96 मिनट्स का है, एक यूनिट का वैल्यू है 96 मिनट्स का। अब यहां से आप जो चाहे वो निकाल सकते हैं। आप चाहें तो ये इस 5 का वैल्यू निकाल लीजिए, तो 5 का वैल्यू यहां पर डाल देंगे, क्योंकि देखिए टी बी वन का वैल्यू 5 है, मतलब ये जो टी बी वन है अगर एक यूनिट इतना है तो 5 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 480, होगा कि नहीं होगा बताइए, 480 मिनट हो जाएगा, ठीक। 480 मिनट का मतलब यहां से अगर 60 से इसको काटा जाए तो ये 8 घंटे हो जाएंगे, मतलब ये 8 घंटे के बराबर है। मतलब टाइम जो ए को लगता है वो हो जाएगा 8 प्लस ये 1 घंटा और, जो कि 60 मिनट है, ये 1 घंटे के बराबर होगा, 8 प्लस 1 करोगे तो 9 घंटा लगेगा। मतलब ए जो है 9 घंटे में ये पूरा डिस्टेंस कवर करता है, तो स्पीड ऑफ ए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 7200 डिवाइडेड बाय 9, मतलब यहां से वैल्यू जो आएगा वो 800 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आएगी, ये इसका स्पीड हो जाएगा, ठीक। तो इस ऐसे सवालों के लिए आप तैयार रहिए, क्योंकि ऐसा सवाल आपके SSC के पैटर्न में आता है और आप वहां पर गलती ना कर बैठे, इस तरीके के पैटर्न के लिए भी तैयार रहे, ठीक है।
25 सवाल में किसी शिफ्ट में रीजनिंग आसान आता है तो maths डिफिकल्ट आता है, किसी शिफ्ट में maths आसान आता है तो रीजनिंग डिफिकल्ट आता है। तो SSC का पेपर इसी तरीके के पैटर्न में होता है कि अगर 25 सवाल आए तो कभी-कभी अर्थमेटिक कैलकुलेटिव होता है, तो ऐसे सवालों के लिए भी तैयार रहें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दिया हुआ है, in a race of 100 metre A beats B by 15 metres and C by 18 metre. In a race of 170 metres B will beat C by how much. तो देखिए 100 मीटर की एक जो रेस है, एक 100 मीटर की रेस है, यहां से यहां तक मान लीजिए 100 मीटर है, तो ए जो है बी को 15 मीटर से हराता है और सी को 18 मीटर से हराता है। मतलब देखिए ए यहां से लेकर यहां तक ए पहुंच गया, तो बी जो है इससे 15 मीटर पीछे रहता है, मतलब बी यहां पे रहेगा 15 मीटर पीछे, और साथ में सी जो है उसको 18 मीटर से हटाता है, मतलब सी यहां पे रहेगा कहीं ना कहीं 18 मीटर पीछे, 18 मीटर। अगर ये 18 मीटर पीछे है और बी जो है वो आपसे, अ, 15 मीटर पीछे, मतलब इन्होंने जो दूरी तय की वो कितनी है। दूरी जो यहां से ए, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, पॉइंट है, ये एंडिंग पॉइंट है, ठीक। बी ने जो दूरी तय की वो दूरी हो जाएगी यहां स्टार्टिंग पॉइंट से बी पॉइंट तक, जो कि हो जाएगा 85 मीटर्स की दूरी, और सी ने जो दूरी की तय की वो हो जाएगा 82 मीटर्स। तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि जो बी की स्पीड है और जो सी की स्पीड है वो है 85 अनुपात 85 अनुपात 82, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? क्योंकि देखिए जितने समय में, यानी अगर ए पूरे रेस को कंप्लीट कर रहा है, रेस में होता क्या है, साथ में स्टार्ट करते हैं, और ए जब पूरे आखिरी पॉइंट तक पहुंच गया, 100 मीटर पहुंच गया, उतने समय में बी 85 ही कर पाया, कर पाया, और उतने समय में जो आपका सी है वो 82 ही कर, कवर कर पाया। मतलब बराबर बराबर समय वाला प्रश्न है ये, बराबर बराबर समय में जो डिस्टेंस होता है वही स्पीड होता है। तो अगर इसकी स्पीड की बात करें और डिस्टेंस की बात करें तो यहां पर 85 is to 82 का रेशियो होगा। अब सवाल यह पूछ रहा है कि अगर 170 मीटर के दौड़ में दौड़ाओगे तो बी तो 170 मीटर कवर कर लेगा, इसका दो गुना कर दीजिए तो बी 170 मीटर तो पहले कवर कर लेगा, लेकिन ये जो व्यक्ति है ये 164 मीटर ही कवर कर पाएगा, मतलब ये इससे 6 मीटर पीछे होगा। तो क्या हम लिख सकते हैं कि इसे 6 मीटर से हराएगा? बात समझ में आई? अरे भाई मैं ये कह रहा हूं कि अगर 170 मीटर का रेस होता है, 170 मीटर का रेस होता है, ठीक, तो यहां पर रेशियो में जैसे ही स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट की बात हो रही है तो बी और सी को दौड़ाया जा रहा है, बी पूरा का पूरा कवर कर लिया 170, लेकिन सी जो है वो इसके 82 के करस्पॉन्डिंग जाएगा, मतलब 164 पीछे कहीं ना कहीं रहेगा 164। तो ये वाली दूरी तय नहीं कर पाया, यानी 6 मीटर पीछे रह जाएगा सी। तो सवाल यही पूछ रहा है बी कितने दूरी से सी को हराएगा, तो बी यहां पर लगभग 6 मीटर की दूरी से सी को हराएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। यहां से दिया हुआ है in a 10 kilometer race A B C each running at a uniform speed get gold, silver and bronze. If A beats B by 1 kilometer, B beats C by 1 kilometer, then by how many meters does A beat C?
तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि अगर एक रेस है जिसमें ए बी सी समान गति से भाग रहे हैं, यानी इक्वल इक्वल स्पीड से सब लोग भाग रहे हैं, मतलब समय और डिस्टेंस एक दूसरे के समानुपाती हो जाएंगे, ठीक, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है टाइम और डिस्टेंस। साथ में दिया हुआ है देखिए रजत स्वर्ण और स्वर्ण रजत और ताम्र पदक मिलता है इनको, मतलब ये 10 किलोमीटर का रेस है भाई, 10 किलोमीटर का रेस। जब यहां पर ए पूरा का पूरा दूरी कवर करता है तो बी इससे 1 किलोमीटर पीछे रहता है, तो ए ने पूरा कवर किया तो बी इससे 1 किलोमीटर पीछे था, मतलब ए अनुपात बी ये एक्चुअली बराबर बराबर यानी कि अलग-अलग गति से तो भाग रहे हैं, यानी ए की गति समान है, बी की गति समान है और सी की गति समान है। लेकिन आपको ये समझना होगा कि रेस में जब ए यहां पे पहुंचा उसी समय में बी यहां पर 1 किलोमीटर पीछे था, क्योंकि ए जो है बी को 1 किलोमीटर से हराता है, मतलब इनका जो स्पीड है वो दस अनुपात नौ में होना चाहिए। साथ में यह भी दिया हुआ है कि बी अनुपात सी जो है, बी जब यहां से यहां पर पहुंचा तो वो भी सी को एक, एक ही किलोमीटर से हराया, मतलब इनका स्पीड भी दस अनुपात नौ होगा। तो क्या मैं यहां से ए अनुपात बी अनुपात सी निकाल सकता हूं? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं सर, क्योंकि आप जानते हैं इसका मिरर इमेज निकालना, एन के मिरर इमेज से इन दोनों को गुणा करोगे 100 आएगा, इन दोनों को गुणा करोगे 90 और इन दोनों को गुणा करोगे तो 81 आएगा, है ना। ये आपका रेशियो बन गया। मतलब ए जब यहां पर 100 यूनिट चलता है तो सी यहां पर 81 यूनिट ही चल पाता है। क्लियर? सवाल में यही पूछ रहा है कि ए सी को कितने दूरी से हराएगा, ठीक है, कितने, अगर ए सी को कितने दूरी से हराएगा ये सवाल है, तो आपको समझना होगा कि ये जो 100 है, मतलब ए यहां पर पहुंच गया तो ये पूरा 10 किलोमीटर है, तो सी कहां तक पहुंचेगा ये पूछ रहा है, मतलब ये वाली दूरी आपसे निकालने को कह रहा है। मतलब देखिए ए जब यहां पर 10 किलोमीटर चलेगा तो ये तो यहां पर इससे 19 कम चलेगा, मतलब समझिए कि 100 यूनिट बराबर 10 किलोमीटर है, तो 19 यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, 1.9 किलोमीटर होगा कि नहीं होगा। देखिए भाई 100 यूनिट का वैल्यू 10 किलोमीटर है और आप देख रहे हैं कि जब ये 100 यूनिट चल रहा है तो ये तो 81 यूनिट चल रहा है, मतलब ए सी को कितने यूनिट से हरा रहा है, 19 यूनिट से हरा रहा है। तो अगर 100 यूनिट का मान 10 किलोमीटर है तो 19 यूनिट का मान 1.9 किलोमीटर होगा, मतलब 1900 मीटर से ये इसको हराएगा, क्योंकि 1 किलोमीटर में 1000 मीटर होता है, इसको 1000 से गुणा करोगे तो इतना ही तो आएगा, ठीक। चलिए यहां पर आपको यही निकालना था कि कितने मीटर से हराता है, ये देखिए मीटर से आपको निकालना था कितने मीटर से हरा रहा है, तो यहां पर किलोमीटर में आ रहा है, इसको 1000 से मल्टीप्लाई करके मीटर में कन्वर्ट किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Three runners A B C run a race with runner A finishing 12 meters ahead of B and 18 meters ahead of C. In another race B and C finished 8 meters ahead of C. B finished 8 meters ahead of C. What is the Each of the runner travel the entire distance at a constant speed, then what is the length of the race? अब देखिए यहाँ पर आपको लंबाई ही नहीं दी गई, रेस की लंबाई ही नहीं दी गई और बोल रहा है कि रेस की लंबाई लगाइए। तो मैं आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझाऊँगा कि अगर सपोज करिए कि पूरा का पूरा रेस जो है वो लेंथ एल का है, पूरा का पूरा रेस एल का है, तो पहले वाले में ए अनुपात बी अनुपात सी के बारे में क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है कि ए जो है इससे 12 मीटर आगे फिनिश करता है, मतलब ए यहाँ से यहाँ तक जब पहुँच गया तो बी जो है इससे एल माइनस बारह बारह मीटर पीछे था और जो है सी इससे 18 मीटर पीछे था। तो कहीं ना कहीं इनकी जो गति है वो इस अनुपात में ही होनी चाहिए, क्योंकि जिस समय में स्टार्टिंग से एंड तक ये पहुँच गया तो उससे 18 मीटर पीछे बी था और उससे सॉरी 12 मीटर पीछे बी था और 18 मीटर पीछे सी था। अब सेम चीज दिया हुआ है कि बी जो है इसको 8 मीटर अहेड खत्म करता है, मतलब बी अनुपात सी के लिए एक और रेशियो दिया हुआ है कि बी जब रेस को कंप्लीट करता है तो सी जो है इससे 8 मीटर पीछे रहता है, यानी एल माइनस आठ। मतलब बी और सी का जो अनुपात है आपको दो तरीके से दिया हुआ है, एक यहाँ पे दिया हुआ है एल माइनस बारह एल माइनस अट्ठारह के टर्म्स में, एक बी सी के टर्म्स में दिया हुआ है कि यहाँ पर एल जब चलता है तो एल माइनस आठ चलता है। क्लियर? तो क्या हम इन दोनों का अनुपात निकाल सकते हैं? यदि मैं इन दोनों का अनुपात निकालूं तो हमारा जो है ये दोनों इक्वल होने चाहिए, यहाँ से हमारा एल निकल जाएगा। अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए भी बहुत आसान सा ट्रिक है, उसको भी समझिए, जो कि मैंने आपको रेशियो प्रोपोर्शन में ही समझा, समझा के रखा है। जब ये एल माइनस बारह है डिवाइडेड बाय एल है, बराबर यहाँ पे एल माइनस अट्ठारह है डिवाइडेड बाय एल माइनस आठ, ठीक है। डिविडेंडो लगाएँगे हम, क्या करेंगे, डिविडेंडो लगाएँगे। डिविडेंडो लगाना याद है सभी को, यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पे भी minus one, minus one minus one करोगे तो ऊपर माइनस का बारह बटे एल आएगा, यहाँ पे माइनस ऑफ माइनस करोगे तो एल एल कट जाएगा, माइनस अट्ठारह में माइनस का माइनस आठ यानी प्लस आठ होगा तो माइनस दस हो जाएगा डिवाइडेड बाय एल माइनस आठ। बताइए कितना समय लगेगा इसको सॉल्व करने के लिए। ये छह है, यहाँ पे पाँच है, छह से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो six L minus forty eight और यहाँ पे फाइव एल आ जाएगा, मतलब एल जो है एल का वैल्यू हो जाएगा फोर्टी एट मीटर्स, अड़तालीस मीटर जो है, यानी बी जो है सवाल का सही उत्तर है। तो अगर रेस से रिलेटेड सवाल बनता है, कोई व्यक्ति किसी को कितने से हरा रहा है, चाहे ये निकालना हो या कहीं ना कहीं अगर आपको रेस की लेंथ ही, लंबाई ही निकालनी हो तो भी आपसे इससे बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, a man can cover a certain distance in 3 hours and 36 minutes if he walks at a rate of 5 kilometre per hour. If he wants to complete the same distance on cycle at 24 kilometer per hour, then the time taken by him in minutes will be. तो कोई व्यक्ति जो है किसी दूरी को 5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है तो 3 घंटे और 36 मिनट लगते हैं। साथ में बोल रहा है यदि वो साइकिल से उसको कवर करेगा 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तो कितना समय लगेगा। तो सबसे पहली बात तो आप बताइए स्पीड अनुपात का, स्पीड का अनुपात क्या है। पहले 5 की स्पीड से चल रहा है, बाद में 24 की स्पीड से चल रहा है, और हम ये जानते हैं कि डिस्टेंस जब कांस्टेंट होता है तो आपका स्पीड और टाइम एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। तो मतलब टाइम वन अनुपात टाइम टू क्या होगा, उल्टा हो जाएगा कि नहीं, twenty four is to five. अब पहले वाले में आपका जो टाइम लग रहा है वो 24 यूनिट लग रहा है, इसका वैल्यू 3 घंटे और 36 मिनट लिया हुआ है। 3 घंटे और 36 मिनट का मतलब, 3 घंटे का मतलब 180 मिनट होता है, इसको 36 में जोड़ोगे तो 216 मिनट लग रहा है यहाँ पे, 216 मिनट मतलब यहाँ 9 गुना हुआ तो यहाँ पर भी क्या होगा, मल्टीप्लाइड बाय 9, तो ये हो जाएगा 45 मिनट, ठीक है। 45 मिनट जो है सवाल का सही उत्तर है। तो इसी अंदाज में आपको सवाल को सॉल्व करना है। जब भी रेशियो यहाँ पर डिस्टेंस दिया हुआ है, distance constant है, तो स्पीड और टाइम एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हो जाएंगे। व्युत्क्रमानुपाती मतलब अगर यहाँ पांच अनुपात चौबीस है, यहाँ चौबीस अनुपात पांच होगा। यहां पर आपको दिया था 3 घंटे और 36, 3 घंटे और 36 मिनट का मतलब 216, इसका अगर 9 गुणे हो रहा है तो इसका भी 9 गुणे होना चाहिए, 45 मिनट आपका लगेगा सेकंड वाले केस में, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसके बाद। A car moves at a speed of 45 kilometer per hour and reaches the destination on time. When it average speed becomes 40 kilometer per hour, then it reaches the destination 30 minutes late. Find the distance traveled by car. अब देखिए यहाँ पर दिया हुआ है 45 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जब कोई गाड़ी चलती है तो सही समय पर गंतव्य पर पहुंच जाती है, लेकिन गति को अगर हम यहाँ पर 40 कर दें तो वो आधे घंटे लेट से पहुंचती है। तो गंतव्य तक पहुंचने के लिए कार द्वारा तय की गई दूरी क्या है, इसको निकालना है। मतलब दूरी फिर से कांस्टेंट है, तो स्पीड और टाइम एक दूसरे के रेसिप्रोकल होंगे। तो speed one is to speed two का रेशियो क्या है, 45 किलोमीटर पहले बाद में 40, मतलब यदि मैं इसे काटूं तो इसका रेशियो बन जाएगा नौ अनुपात आठ का। तो time one is to time two का रेशियो अब आप लोग खुद ही बताएंगे, इसका रेशियो हो जाएगा आठ अनुपात नौ। और आपको बताया गया कि यहां पर जो ये एक यूनिट है, ये एक यूनिट बराबर आधे घंटे है कि नहीं, 30 मिनट, 30 मिनट मतलब आधा घंटा, आधे घंटे। अब यदि जब आपको डिस्टेंस निकालने को कहा गया, क्या निकालना है आपको, डिस्टेंस निकालने को कहा गया, तो डिस्टेंस में या तो आप स्पीड वन इंटू टाइम वन करेंगे जो आपको कंफर्टेबल है, मतलब 45 के साथ 9 मल्टी, ये वाला 8 मल्टीप्लाई करना होगा आपको, या अगर आप 40 ले रहे हो तो इसके साथ 9 मल्टीप्लाई करना होगा, जो आपको कंफर्टेबल है उससे उत्तर निकल जाएगा। यदि मैं यहां पर स्पीड लूं 45 तो मेरा टाइम करस्पॉन्डिंग हो जाएगा 8 यूनिट का। अब अगर एक यूनिट बराबर आधे घंटे है तो 8 यूनिट बराबर 4 घंटे होगा कि नहीं होगा? अरे भाई यहां पर जब एक यूनिट ज्यादा लगा तो इसको 30 मिनट ज्यादा लग रहा है, और 30 मिनट का मतलब होता है आधा घंटा, मतलब जब एक यूनिट ज्यादा लगा तो एक यूनिट का मतलब आधा घंटे, तो 8 यूनिट का मतलब हो जाएगा 4 घंटे। और 45 किलोमीटर की स्पीड से जब कोई 4 घंटे तक चले तो उसका डिस्टेंस हो जाएगा 45 मल्टीप्लाइड बाय 4, मतलब 180 किलोमीटर। ठीक। अगर आपको ऐसे सॉल्व करना है कि 40 किलोमीटर का स्पीड ले, ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, 40 मल्टीप्लाइड बाय नौ बटा दो हो जाएगा, नाइन बाय टू हो जाएगा इस केस में, 40 मल्टीप्लाइड बाय नाइन बाय टू करिए, सेम आंसर आएगा आपका 180 किलोमीटर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
Sagar goes to a multiplex at 3 kilometer per hour to see a movie, reaches 5 minutes late. If he travels with speed of 4 kilometer per hour, he reaches 5 minutes early. What is the destination distance of the multiplex from his starting point? तो देखिए यहाँ पर सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन ये है। अगर इसकी स्पीड का रेशियो हम देखें यहाँ पर speed one is to speed two का, तो पहले और दूसरे में इसका जो अनुपात है, पहले तीन के स्पीड से चलता है थ्री किलोमीटर पर आवर और बाद में फोर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है। तो time one is to time two का जो रेशियो होगा ये चार अनुपात तीन का हो जाएगा। अब बोल रहा है पहले वाले में पांच मिनट लेट पहुंचता है और बाद में पांच मिनट अर्ली पहुंचता है। मतलब समझिए यहां पर इधर पे वो पांच मिनट फाइव मिनट्स देरी से पहुंचा, यहां पर ये फाइव मिनट्स देरी से पहुंच रहा है इस वाले केस में, और इस वाले केस में पांच मिनट जल्दी पहुंच रहा है। मतलब जब यहां पर हम एक यूनिट कम कर रहे हैं, जब यहां पर हम एक यूनिट कम कर रहे हैं तो एक्चुअली दस मिनट कम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अरे भाई पहले आप यहां पर पांच मिनट ज्यादा देरी से पहुंच रहे थे, अब आप पांच मिनट और जल्दी पहुंच रहे हो, मतलब टोटल आप दस मिनट बचा रहे हो कि नहीं। सपोज करिए कि अभी दोपहर के बारह बज रहे हैं, अब पहले जो आपको यहां पर पांच मिनट अगर ज्यादा लग रहा था तो पांच मिनट ज्यादा का मतलब बारह बज के पांच मिनट, और बाद में आपको पांच मिनट कम लगने लगा, मतलब कि ग्यारह पचपन पे आप पहुंचने लगे, मतलब दस मिनट बचा रहे हो आप। तो देखिए ये जो दस मिनट है एक यूनिट के बराबर है। अब जब डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस के लिए आप चाहें तो इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई। बात एक ही है, मान लीजिए मैं चार का स्पीड ले लेता हूं और अगर एक यूनिट बराबर दस मिनट है तो तीन यूनिट बराबर तीस मिनट होगा। लेकिन ऐसा आप कभी नहीं करेंगे कि इसको किलोमीटर पर आवर में डाला, इसको मिनट में डाला। अगर ये मिनट में इस मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइडेड बाय साठ करना होगा, मतलब इसको काटोगे दो, दो आएगा, दो से इसको काटोगे तो यहां पर दो किलोमीटर की दूरी आ जाएगी। ठीक, डिस्टेंस जो है वो कितना है, दो किलोमीटर की दूरी। ठीक, तो यहाँ किलोमीटर वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। आगे बढ़ते हैं। तो इस सवाल में दिया हुआ है कि a train travels twenty percent faster than a car, both start from a point A at the same time and reach point B 180 kilometers away at the same time. On the way the train takes 30 minutes of stop. What is uh, at the station? What is the speed of the train? देखिए ट्रेन की जो गति है वो 20% ज्यादा है किससे, कार से। मतलब स्पीड ऑफ कार अनुपात स्पीड ऑफ ट्रेन की यदि मैं बात करूं तो ट्रेन की स्पीड यदि आ, कार की स्पीड यदि 100 है तो इसकी 120 हो जाएगी। मतलब इसका रेशियो भी तो हम ले सकते हैं कि इसको 20 से काट कर आप लिख सकते हैं पांच अनुपात छह। ठीक, 20% का मतलब एक बटा पांच होता है, तो ये पांच होगा तो ये छह होगा। क्लियर। अब दूसरी बात ये अगर समझिए कि अगर ये सेम समय पर निकलकर सेम डिस्टेंस मतलब सेम समय पर निकले और सेम समय पर पहुंचे, ये तो संभव हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि टाइम टेकन बाय कार और टाइम टेकन बाय जो ट्रेन होगा वो तो छह अनुपात पांच होगा।
क्योंकि जब ये दोनों पॉइंट ए से निकलकर पॉइंट बी पर जा रहे हैं जो कि 180 किलोमीटर दूर है, तो ए से निकले और बी तक जा रहे हैं जिसमें कि जो दूरी है वो 180 किलोमीटर की दूरी यदि है तो ये distance constant वाला केस है, और अगर distance constant है तो स्पीड और टाइम एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं। तो अगर एक बार यहाँ फाइव इज टू सिक्स बना तो दूसरे वाले में सिक्स इज टू फाइव बना था, लेकिन यहाँ ऐसा हो नहीं रहा है। ऐसा इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि अगर ये दोनों सेम टाइम पर निकले, सेम टाइम पर पहुंचे, ये ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि ट्रेन यहां पर 30 मिनट के लिए रुक रहा है, ट्रेन यहां पर 30 मिनट के लिए रुक रहा है। अब आप खुद बताइए, अगर इन दोनों को सेम टाइम पर पहुंचना था तो यहां पर इसमें प्लस वन मिनट जोड़ना होगा कि नहीं, प्लस वन यूनिट, क्योंकि अगर ये 6 यूनिट टाइम ले रहा है कार तो इसको भी 6 यूनिट टाइम लेना चाहिए, मतलब ये एक यूनिट के लिए रुका होगा और इस एक यूनिट का वैल्यू जो है वो 30 मिनट है क्योंकि ट्रेन जो है 30 मिनट के लिए रुक रहा है। अब सवाल खत्म हो गया है क्योंकि आपको निकालना क्या था, स्पीड ऑफ ट्रेन निकालना था। अब स्पीड ऑफ ट्रेन निकालने के लिए आपको दिया हुआ है कि 180 किलोमीटर चलता है ट्रेन और इसको जो टाइम लगता है, ट्रैवल टाइम 5 यूनिट है, ट्रैवल टाइम 5 यूनिट है, एक यूनिट तो वो रुका था, मतलब ये 5 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 5 मल्टीप्लाइड बाय 30। और अगर आपको स्पीड किलोमीटर प्रति घंटे में निकालनी है तो ये तो किलोमीटर में है लेकिन ये मिनट में है, इस मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए एक बटा साठ मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो एक बटा साठ का मतलब यहाँ 60 डिवाइड होगा तो वो ऊपर 60 ऊपर चला जाएगा। इसको बताइए उत्तर कितना आएगा, बताइए। अगर मैं इसको 30 से काटूं तो दो बार कटेगा, इसको 5 से काटूं तो यहां पर भी दो बार कटेगा, फोर इंटू अट्ठारह हो जाएगा 72, जो कि आ जाएगा किलोमीटर पर आवर में। ठीक, तो बी जो है सवाल का सही उत्तर। यहां तक समझ में आ गई चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला सवाल देखेंगे। Due to inclement in, uh, in weather, an airplane reduced its speed by 300 kilometer per hour and reached destination 1200 kilometer, uh, late by 2 hours. What is the scheduled duration of the flight? देखिए, खराब मौसम के चलते हवाई जहाज को अपनी जो रफ्तार है वो 300 किलोमीटर प्रति घंटे की से कम कर देनी पड़ी और 1200 किलोमीटर की दूरी तय करनी थी। साथ में दिया हुआ है कि 2 घंटे देरी से पहुंचता है, तो बताइए उसे उड़ान के पहुंचने पर निर्धारित अवधि क्या थी। देखिए, अगर वो 2 घंटे पहले देरी से पहुंच रहा है, मतलब अगर वो 1 घंटे की अवधि हो तो 2 घंटा देरी का मतलब 3 घंटे का समय लगेगा। अगर ढाई घंटे, अगर 1.5 घंटे सही समय है तो यहाँ पर 3.5 घंटे लगेंगे। अगर 2 घंटे सही समय है तो 2 घंटा बढ़ाओगे तो लेट होने के बाद उसे 4 घंटे लगेंगे। अगर यहाँ पर 2.5 घंटे सही समय है तो 2 घंटा बढ़ाओगे तो यहाँ पर 4.5 घंटे लगेंगे। देखिए, ऑप्शंस को भी यूज करना सीखिए। 2 घंटे देरी का मतलब 2 घंटा ज्यादा समय, तो अगर एक्चुअल टाइम 1, जो कि आपके ऑप्शन में एक्चुअल टाइम दिया है, 1 के बजाय यहां पर 3 घंटे एक्स्ट्रा लगेंगे। अब देखिए, आपको यह दिया हुआ है कि रफ्तार को हमने इतना कम किया। रफ्तार होती क्या है, स्पीड होता है भाई डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम।
और डिस्टेंस दिया हुआ है कि डिस्टेंस जो है ये है 1200 किलोमीटर। तो आप ऐसा ऑप्शन चूज करिए जिसमें कि इन दोनों में यानी एक घंटे में और तीन घंटे में जो डिफरेंस आ रहा है स्पीड में तीन सौ होना चाहिए, क्योंकि आपने स्पीड को कितने से कम किया था, तीन सौ से कम किया था। तो अगर मैं इसको एक से काटूं और तीन से काटूं, एक से काटने पर स्पीड 1200 किलोमीटर प्रति घंटे का आएगा और तीन से काटने पर मेरा जो स्पीड आएगा वो 400 किलोमीटर प्रति घंटे का आएगा। तो इन दोनों में कितने का अंतर है, 800 का अंतर है, बट सवाल में तो 300 का अंतर दिया रहा है, मतलब ये जो ऑप्शन है गलत है। अब मैं यहां पर डेढ़ नहीं चूज करूंगा ना मैं यहां पर यहां पर साढ़े चार चूज करूंगा, क्योंकि ये डेढ़ और साढ़े चार पूरी तरह से नहीं काटेंगे। पहले मैं ऐसा ऑप्शन चूज करूंगा जो वैल्यूज को पूरी तरह से काटे। तो मैंने पहले ऑप्शन वन इसलिए चूज किया, पूरी तरह से काट रहा है, क्योंकि इंटीग्रल वैल्यू लाना आसान बात नहीं होती। और यहां पर अगर इंटीग्रल वैल्यू आ रहा है तो वो एक और तीन से संभव है या दो और चार से संभव है। यदि दो और चार की हम बात करें तो दो से उसका जो स्पीड होगा 1200 डिवाइडेड बाय दो होगा, मतलब 600 किलोमीटर पर आवर की। और जब यह दो घंटा लेट से पहुंचा तो चार घंटे में पहुंचा, चार से इसको डिवाइड करोगे तो 300 किलोमीटर पर आवर की इसकी स्पीड होगी। अब आप खुद ही बताइए कि इसकी स्पीड जो है वो कम कितने से हुई। पहले 600 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड है और यहाँ 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, तो यहाँ पर स्पीड जो कम हुई वो 300 किलोमीटर पर आवर से ही तो कम हुई। मतलब सारी चीजें सेटिस्फाई हो रही है इस ऑप्शन से, बी ऑप्शन से। तो आप कितने तेजी से इस ऑप्शन को पकड़ सकते हैं, ये आपका स्किल है, ठीक है। और यहां पर आपको तेजी से इसलिए पकड़ना होगा क्योंकि यहां पर जो वैल्यू है इंटीग्रल वैल्यू दे रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहां पर दिया हुआ है अगला सवाल, A B C start from the same place to walk around a circular path of length 12 kilometer. A walks at 4 kilometer per hour, B walks at 8 kilometer per hour, C at 3 by 2 kilometer per hour. They will meet together at the starting point at the end of. तो देखिए A जो है, B है और C है, ये लोग तीनों मिलकर 12 किलोमीटर लंबे वृत्ताकार पथ पर चलना चालू करते हैं। A को जो है, A जो है वो 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है, B जो है 8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, C जो है 3/2 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है, ठीक है। अब हमसे ये पूछ रहा है कि तीनों के तीनों वे अंत में आरंभ स्थान पर तीनों एक साथ कब मिलेंगे। देखिए समझिए इस बात को फिर से, ये एलसीएम का सवाल है और time speed distance के एप्लीकेशन के बेस्ड है। तो ए, बी और सी तीनों के तीनों चलना स्टार्ट कर रहे हैं एक ही दिशा में मान लेते हैं, क्योंकि जब सवाल में दिया नहीं है तो एक ही दिशा में मानेंगे इसको, और साथ में हमको ये दिया हुआ है, वैसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता किस दिशा में, क्योंकि इनको मिलना प्रारंभिक बिंदु पर है, यानी इसी बिंदु पर मिलना है। ये जो पूरी दूरी है यहां से लेकर यहां तक की ये है 12 किलोमीटर की दूरी। अब ए की जो गति है भाई, ए की गति कितनी है, ए की गति है टोटल, ए की गति कितनी है तो 4 किलोमीटर प्रति घंटे, ये 4 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है। बी की गति कितनी है तो बी की गति है 8 किलोमीटर प्रति घंटे की, यह है 8 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड। सी की गति कितनी है तो सी की गति दी हुई है 3/2 किलोमीटर प्रति घंटे की।
अब देखिए, समझिए इस बात को, समझिए ठीक से कि यहां से यहां तक जाने में जो टाइम है, टाइम जो है उतने टाइम में होना चाहिए कि ए भी यहां पर पहुंचे, बी भी यहां पर पहुंचे और सी भी यहां पर पहुंचे। तो ये क्या हो सकता है, इंडिविजुअल टाइम का जो एलसीएम है वही तो होगा, क्योंकि जो इसका टाइम लग रहा है और जो इसका टाइम लग रहा है, जो सी को टाइम लग रहा है, जो ए बी सी को इंडिविजुअल टाइम लग रहा है, उसके जो मल्टीपल्स में जो वैल्यू होगा, उसमें जो सबसे छोटा वैल्यू होगा वही आपको बताएगा कि सबसे पहली बार ये तीनों एक साथ कब वहां पे मिलेंगे। तो सबसे पहले टाइम जो ए को लग रहा है वो बताइए कितना है। टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, तो डिस्टेंस कितना है 12 है और स्पीड कितना है 4 है, तो 12 बाय 4 करेंगे तो कितना आएगा 3 घंटे। टाइम टेकन बाय बी कितना है तो 12 है डिवाइडेड बाय कितना 8, तो इसको सॉल्व करते हैं, 4 से काटोगे तो 3/2 घंटे आएंगे। टाइम टेकन बाय सी कितना है तो 12 है, 12 डिवाइडेड बाय 3 बाय 2 करोगे तो 3 यहां पर, 2 यहां पे आएगा, 3 से काटने पर यहां पर 4 बार गया, मतलब 8 घंटे, ठीक। मतलब देखिए ये ए जो है, ये ए हर 3 घंटे में स्टार्टिंग पॉइंट पर रहता है, बी जो है हर 3/2 घंटे पे स्टार्टिंग पॉइंट पर रहता है, सी जो है हर 8 घंटे पे स्टार्टिंग पॉइंट पर रहता है। तो एलसीएम ले लेते हैं किसका किसका, 3 का, 3/2 का और 8 का। आप सब लोग जानते हैं एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन कैसे निकल, निकलता है, मैंने एलसीएम के वीडियो में इसको बताया है आपको शुरुआती तौर पे। और इसका एलसीएम हो जाता है एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर मतलब 24 divided by HCF of denominator, मतलब यहां पर एक ही आएगा एचसीएफ। मतलब 24 घंटे के बाद ए भी यहां पर रहेगा, बी भी यहां पर रहेगा, सी भी यहां पर रहेगा। तो 24 घंटे तक जब ये लोग चलते रहेंगे तो सारे के सारे जो है वापस एक ही उसी पॉइंट पर आ जाएंगे जो कि है स्टार्टिंग पॉइंट। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। A car is going at an average speed of 108, takes 15 minutes to complete a lap on a racing track. By how much should it increase the speed to complete it in 15, 12 minutes? देखिए अब यहां से सवाल को समझिए कि एक लैप पर एक कार चल रही है, एक लैप पर एक कार चल रही है और इस चक्कर को पूरा करने में इसका जो स्पीड है वो 108 किलोमीटर प्रति घंटे है। पहले 15 मिनट लगता है, अब यदि 12 मिनट में पूरा करना है तो स्पीड कितने से बढ़ाना चाहिए बताना है। आप खुद बताइए कि यहां से यहां तक जो चक्कर है क्या इसका distance constant है कि नहीं है। मतलब ये जो है सवाल समान दूरी पर आधारित सवाल है और समान दूरी जब होती है तो स्पीड जो होता है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है। टाइम 1 जो है अनुपात टाइम 2 जो है इसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया है कि पहले यदि 15 मिनट लग रहा है तो अब 12 मिनट लगना चाहिए, जिसका अनुपात मैं ले लूं यानी कि मैं अगर इसको 3 से काट दूं तो 5 अनुपात 4 होगा। 5 अनुपात 4 यदि ये है तो स्पीड का अनुपात एस वन अनुपात एस टू जो है ये 4 अनुपात 5 होना चाहिए। अब बोला गया है कि पहला वाला जो टाइम है, पहला वाला टाइम 4 यूनिट होगा, इसका वैल्यू 108 है। 108 होने का मतलब यहां पर 27 टाइम्स हो रहा है। आपसे ये बोला गया है कि आप ये बताइए कि कितने से स्पीड को बढ़ाना चाहिए, तो आप किसका वैल्यू निकालेंगे? क्या आप 5 का वैल्यू निकालेंगे?
नहीं, आपको पूछा जा रहा है कितने से बढ़ाना चाहिए, तो एक यूनिट से बढ़ाना चाहिए। और अगर 4 यूनिट का वैल्यू 108 है तो एक यूनिट का वैल्यू 27 होगा कि नहीं? 108 डिवाइडेड बाय 4 मतलब 27 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से यदि आप इसको बढ़ा दें तो आपका जो है टाइम पहले 15 मिनट लग रहा था उसकी जगह 12 मिनट लगने लगेगा। ठीक है, चलिए ये भी रेशियो अप्रोच से हो गया सवाल। आगे देखते हैं। A spider climbs a pole 20 meters high. First minute it climbs 10 meters, but in the second second it slips by 8 meters. The process continues till it reaches the top of the pole. What is the time required to reach the top of the pole? देखिए एक मकड़ी है, ये मकड़ी क्या कर रहा है, मकड़ी जो है एक खंबे को चढ़ने की कोशिश कर रहा है जो कि है 20 मीटर लंबा खंबा। और इस 20 मीटर लंबे खंबे में दिया हुआ है कि वह एक मिनट में 10 मीटर की मतलब पहले एक मिनट, मिनट में 10 मीटर चलता है, लेकिन दूसरे मिनट में ये आठ मिनट, 8 मीटर नीचे फिसल जाता है। और यह प्रक्रिया खंबे के शीर्ष तक पहुँचने तक ये जारी रहती है। तो आपको बताना है कि खंबे के शीर्ष तक पहुँचने में इसे कितना समय लगेगा। देखिए सबसे पहली बात तो समझिए, यहाँ पर जो खंबा है, ये खंबा जो है ये पूरा का पूरा 20 मीटर लंबा खंबा है, 20 मीटर लंबा है, ठीक। अब मकड़ी यहाँ से चढ़ना चालू करती है, मकड़ी यहाँ नीचे से चढ़ना चालू करती है। नीचे से जैसे ही है पहला मिनट जो है आधा दूरी पूरा कवर हो जाता है, क्योंकि पहले मिनट में 10 मीटर ऊपर चलती है ये मकड़ी। लेकिन जैसे ही ये 10 मीटर चली तो अगले मिनट में यहाँ से नीचे आती है 8 मीटर। मतलब ओवरऑल नेट यदि हम देखें तो यहाँ पर नेट चढ़ाव जो हुआ वो केवल 2 मीटर का हुआ कि नहीं, क्योंकि अगर 10 मीटर पहले मीटर में चढ़ी और पहले मिनट में चढ़ी तो अगले मिनट में 8 मीटर फिसल भी गए, मतलब 2 मिनट में, 2 मिनट में ये मकड़ी जो है 2 मीटर चढ़ती है। अगले 2 मिनट की बात करें तो पहले मिनट में यहाँ से चढ़ेगी ऊपर 10 मीटर तो यहाँ तक पहुँच जाएगी, लेकिन इसके अगले मिनट में फिर से 8 मीटर नीचे स्लिप होगी, मतलब ओवरऑल फिर से 2 मीटर आगे बढ़ेगी, ये फिर से 2 मीटर आगे बढ़ेगी। मतलब अगले 4 मिनट में, 4 मिनट की यदि मैं बात करूँ तो ओवरऑल 4 मिनट में ये मकड़ी 4 मीटर चढ़ेगी। ऐसा कब तक संभव होगा? ऐसा तब तक संभव होगा जब ये यहाँ तक जाएगी, मतलब देखिए जब ये पूरा का पूरा 10 मिनट में 10 मीटर कवर करेगी, क्योंकि इसके बाद वाला जो 10 मीटर का छलांग है वो उसको ऊपर पहुँचा देगा। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि 18 मिनट, 18 मीटर तक तो ठीक था, 18 मीटर से जब ये गिरेगी नीचे तो 10 मिनट, 10 मीटर की ऊंचाई पर गिरेगी। मतलब ये मकड़ी जो है शुरुआती 10 मिनट में, शुरुआती 10 मिनट में 10 मीटर तक यहाँ तक ठीक है, 10 मिनट में ये मकड़ी जो है 10 मीटर कवर कर लेगी। लेकिन इसके बाद जो अगला 1 मिनट होगा उस 1 मिनट में 10 मीटर यानी आधे आधे जो खंबे की लंबाई है उससे पूरे ऊपर तक चले जाएगी। मतलब जो इलेवेंथ मिनट होगा, 11वें मिनट की यदि मैं बात करूँ तो मकड़ी 10 मीटर चढ़ेगी और यहाँ पर 20 मीटर जो है पूरा का पूरा कवर हो जाएगा। तो इस सवाल का सही उत्तर क्या है कि 11 मिनट में हो जाएगा, ठीक। क्योंकि देखिए हर 2 मिनट में मकड़ी चढ़ रही है, ये तो ठीक है, लेकिन आपको यह समझना होगा कि यहाँ पर दस मिनट तक तो ये प्रक्रिया होगी, अगले वाले मिनट में दस मीटर से यहां पर छलांग चले जाएगा, क्योंकि इसके पिछले वाले में अट्ठारह मीटर से नीचे स्लिप हुआ होगा आठ मीटर, तो दस मीटर की हाइट पे वापस आई होगी, और इसके बाद वापस दस मीटर चढ़ेगी, तो यानी ग्यारहवें मिनट में ये मकड़ी जो है ऊपर पहुंच जाएगी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। To cover a distance of four hundred sixteen, a train takes two two by three more than train B. If the speed of train A is doubled, it would take one one by three less hour than train B. What is the speed of train A? मतलब देखिए, स्पीड ऑफ ए पहली बार में और स्पीड ऑफ ए दूसरी बार में, इसको हम डबल कर रहे हैं, यानी पहले वाले में वन है तो दूसरे वाले में दो है। मतलब टाइम जो ट्रेन ए को लग रहा है वन वाले में और टाइम जो ट्रेन ए को लग रहा है दूसरे वाले में, इसका अनुपात दो अनुपात एक होगा कि नहीं, क्योंकि चार सौ सोलह का जो डिस्टेंस है ये सेम है। अब एक बात दी हुई कि पहले वाले केस में इसको दो, दो सही दो बटा तीन ज्यादा लगता था, मतलब टाइम जो ट्रेन ए को वन में लग रहा था बी से दो सही दो बटा तीन घंटे ज्यादा लग रहे थे, लेकिन दूसरे वाले केस में क्या हुआ, इसे एक सही एक बटा तीन घंटे कम लगते हैं बी से। तो टाइम जो ट्रेन ए को लगता है दूसरे केस में वो ट्रेन बी से माइनस एक सही एक बटा तीन घंटे कम लगते हैं। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब सवाल समझिए, स्पीड ऑफ ट्रेन ए निकालना है, मतलब देखिए स्पीड ऑफ ट्रेन ए यदि हमें निकालना है तो आपको, आप खुद बताइए कि यहां पर स्पीड ऑफ ट्रेन ए है क्या। आपको यहां पर यदि शब्द दिख रहा है, यहां पर यदि, मतलब ये एक हाइपोथेटिकल केस है, ये एक हाइपोथेटिकल केस है। असली स्पीड जो है वो पहले वाला है, मतलब ये वाला है, मतलब हमें यहां पर टी ए वन का वैल्यू निकालना है, तो ये दो यूनिट का वैल्यू आपको निकालना होगा क्योंकि स्पीड उसी से निकलेगा। अब बताइए भाई टी ए वन है क्या। आपने देखा यहां पर दो से एक हुआ, मतलब एक यूनिट की कमी हो रही है, और सवाल में आप देखोगे तो दो सही दो बटा तीन से पीछे हटकर आप एक सही एक बटा तीन पीछे कर, मतलब यहां से यहां आने में लगभग चार घंटे कम हुए, चार घंटे कम हुए ना, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस हो गए तो दो माइनस ऑफ माइनस यानी ये प्लस हो जाएगा, दोनों को जोड़ने पर चार घंटे कम हो रहे हैं, मतलब ये जो एक यूनिट है, एक यूनिट यहां जो कम हुआ वो चार घंटे के बराबर है। तो ये जो दो यूनिट है, दो यूनिट का वैल्यू आठ घंटे होंगे कि नहीं होंगे। मतलब स्पीड ऑफ ए जब निकालना है तो यहां पर स्पीड ऑफ ए पहले वाली ट्रेन जो है उसका जो स्पीड है उसका चार सौ सोलह किलोमीटर कवर करने में आठ घंटे का समय लगता है, मतलब पचास से कटेगा और सोलह है तो दो, यानी पच-, फिफ्टी टू किलोमीटर पर आवर का जो स्पीड है ये सही हो जाएगा, fifty two kilometre per hour. C जो है सवाल का सही उत्तर होगा। यहां तक क्लियर हो गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। Three cars A B C started from point at from a point at five P M, six P M, seven P M respectively and travelled at uniform speed of sixty kilometre per hour, eighty kilometre per hour and x kilometre per hour respectively in the same direction. If all the three met at the another point at the same instant during the journey, what is the value of x? तीन गाड़ियां हैं भाई ए बी सी, एक ही स्थान से पांच बजे शाम के और शाम के सात, छह बजे और शाम के सात बजे निकलते हैं। दूसरी बात दी हुई है कि इनकी जो स्पीड है वो साठ अनुपात यानी कि साठ किलोमीटर प्रति घंटा, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा और एक्स किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, ठीक। अब बोल रहा है कि एक समान गति से ये एक ही दिशा में चलती है और सभी तीनों के तीनों एक साथ मिलते हैं, मतलब जिस पॉइंट पर ये लोग जा रहे हैं उस पॉइंट पर ये लोग एक साथ मिलते हैं, तो एक्स का मान क्या है ये हमें निकालना है। देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको ये समझाऊंगा। पहले वाले का स्पीड वन, दूसरे वाले का स्पीड टू और तीसरे वाले का स्पीड थ्री। इसका रेशियो हमें दिया हुआ है कहीं ना कहीं, कितना दिया हुआ है, ये है पहला वाला साठ किलोमीटर प्रति घंटे की और दूसरा वाला जो है ये आपका दिया हुआ है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे का, ठीक, और तीसरा वाला जो दिया हुआ है एक्स किलोमीटर प्रति घंटे की दिया हुआ है। अब आप इस चीज को थोड़ा समझिएगा, ठीक। ये पहला वाला व्यक्ति है, ये दूसरा व्यक्ति है, ये तीसरा व्यक्ति है। पहला व्यक्ति प्रारंभिक बिंदु सपोज करिए ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये एंडिंग पॉइंट है। स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट में ये 5 पीएम पे निकला था, ये 6 पीएम पे निकला था और ये 7 पीएम पे निकला। अब आपको ये समझना है कि यहां पर ये बराबर टाइम पे पहुंचते हैं। बराबर टाइम पे पहुंचने का मतलब ये है कि अगर यहां से इसे जाने में यदि टी यूनिट का समय लगा तो इसे जाने में टी माइनस वन यूनिट लगेगा, इसे जाने में टी माइनस टू यूनिट लगेगा। यानी कि अगर मैं ये कह रहा हूं कि अगर इसे टी घंटे लगते हैं तो इसे टी माइनस वन घंटे, इसे टी माइनस टू घंटे। ऐसा क्यों हो रहा है भाई? देखिए अगर ये एक घंटा लेट पहुंचा और ये तीनों एक साथ यहां पर पहुंच रहे तो जितना समय इसको लगेगा उससे एक घंटा कम समय इसको लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये एक घंटा देरी से पहुंच रहा है। अरे भाई समझिए, अगर सपोज करिए यहां पर ये दस बजे पहुंचता है, दस बजे रात को पहुंच रहा है, तो अगर इसे पांच घंटे लगे तो इसे चार घंटे लगने चाहिए, इसे तीन घंटे, तो एक एक घंटा कम होते जाएगा। इस चीज को आपको समझना होगा। मतलब टाइम वन अनुपात टाइम टू की यदि मैं बात करूं तो आप बताइए क्या होगा वैल्यू। यहां पर जो है इन दोनों को अगर रेशियो में सिक्सटी टू एट्टी है तो इसका अनुपात हो जाएगा one by sixty to one by eighty, मतलब ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, मतलब चार अनुपात तीन होगा कि नहीं होगा। और आप लोग देख पा रहे हैं कि चार और तीन में जो डिफरेंस है वो एक यूनिट का है, मतलब कि एक यूनिट बराबर ये एक घंटा होगा, मतलब इसे चार घंटे लगने चाहिए, इसे तीन घंटे लगने चाहिए, और अगर इसे चार घंटे इसे तीन घंटे लग रहे हैं तो आखिर वाले को एक घंटा और कम लगेगा, मतलब इसको दो घंटे लगेंगे। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि टाइम थ्री जो है वो तीन दो घंटा हो जाएगा? ठीक, अब मैं यहां पर एक लाइन में आपको सवाल सॉल्व करके बता देता हूं। डिस्टेंस जो होता है, डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम। तो यहां स्पीड इंटू टाइम जब करना है तो यहां पर तीन इंटू अस्सी कर सकते हैं हम, तीन इंटू अस्सी और इक्वल टू हम कर सकते हैं एक्स इंटू दो। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा उत्तर। दो से काटोगे तो चालीस बार कटेगा, मतलब एक्स का वैल्यू जो है ये हो जाएगा वन ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। क्योंकि भाई अगर इसके स्पीड में हम तीन घंटा मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसके स्पीड में दो घंटा मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि डिस्टेंस तो सेम है ना, यहां से स्टार्टिंग से एंडिंग जा रहे हैं तो डिस्टेंस जो इसने कवर किया उतना डिस्टेंस इसने, उतना डिस्टेंस इसने।
तो x का मान जो है वो हो जाएगा 120 किलोमीटर प्रति घंटे। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा पूरी तरीके से कैसे हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां से इस सवाल में समझना होगा आपको, यहां दिया हुआ है ट्रेन ए को 45 मिनट ज्यादा लगता था ट्रेन बी से इसको कवर करने के लिए, यानी कि साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी कवर करने के लिए। लेकिन यहां पर दिया हुआ है कि ट्रेन बी की जो स्पीड है वो क्वार्टर से कम हो जाती है, जिसकी वजह से उसे 30 मिनट ज्यादा लगता है ट्रेन ए से। मतलब कि यहां पर समझिए कि साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी तय करनी है, 450 किलोमीटर की दूरी हमें तय करनी है, ठीक, यहां से यहां तक। तो इस दूरी को तय करने के लिए ट्रेन ए को जो है वो ट्रेन बी से कितना ज्यादा लगता था, तो यहां पर पहले वाले केस में इसे ट्रेन ए से 45 मिनट ज्यादा लगते थे, 45 मिनट ज्यादा। और इसको मैं मान लेता हूं ट्रेन बी का फर्स्ट टाइम। सेकंड वाले केस में बोला गया कि ट्रेन बी को इससे 30 मिनट ज्यादा लगता है, मतलब ट्रेन बी टू जो है वो ट्रेन ए से जो है, यानी टाइम जो लग रहा है, टाइम जो लग रहा है उसको यहां से ट्रेन ए से 30 मिनट ज्यादा लग रहा है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि यहां पर ट्रेन बी के स्पीड को हमने कम किया था, इसलिए ट्रेन बी को ज्यादा समय लग रहा था। तो अगर मैं इसे रिवर्स कर लूं तो इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है कि ट्रेन बी वन को, यानी ट्रेन बी को पहला वाला जो समय लग रहा था वो ट्रेन ए से 45 मिनट कम समय लग रहा था, ऐसा लिख सकते हैं। अब आप खुद ही बताइए स्पीड ऑफ ट्रेन बी पहले और स्पीड ऑफ ट्रेन बी बाद में कितना हुआ। क्वार्टर से कम होने का मतलब अगर पहले 1 यूनिट था तो अब 3/4 यूनिट हो जाएगा, वन बाय फोर्थ कम हो जाएगा, यानी one is to three by four. मतलब इसको ऐसा भी लिख सकते हैं 4 को दूसरे तरफ भेज के कि पहले अगर चार समय चार इसका स्पीड था तो अब इसका स्पीड जो है वो 3 यूनिट का हो गया। मतलब ट्रेन बी को जो पहले समय लग रहा था और ट्रेन बी को जो बाद में समय लगा वो यहां पर तीन अनुपात चार होना चाहिए। देखिए इस सब, इस तरीके का पैटर्न का सवाल मैंने यहां पर आपको बार-बार करा रहा हूं क्योंकि ये जो है रिवर्स, ये बार-बार सवाल आने वाले सवाल है, तो इसका अच्छा प्रैक्टिस यहां पे आपका होना चाहिए। अगर यहां पर एक यूनिट बढ़ा तो इस एक यूनिट का वैल्यू आप लोग देख सकते हैं 45 मिनट पहले कम था, अब यहां 30 मिनट ज्यादा लग रहा है, यानी 75 के बराबर है। अब आपसे सवाल क्या पूछ रहा है, आपसे ट्रेन ए की गति निकालने को कह रहा है, तो आप चाहे यहां से ट्रेन ए इससे भी निकाल सकते हैं, इससे भी निकाल सकते हैं, जो आपको कंफर्टेबल है। जैसे कि मैं अगर सेकंड वाले से निकालूं तो टी बी टू का वैल्यू 4 है, 4 यूनिट का मतलब हो जाएगा तीन सौ, 300 मिनट, मतलब इसका वैल्यू 300 मिनट है। अगर ये 300 मिनट है तो मैं ये कह सकता हूं कि ए, टाइम जो ए को लगता है पूरा कवर करने में 270 मिनट लगता है कि नहीं, और स्पीड ऑफ ए ही तो हमें निकालना था, तो स्पीड ऑफ ए कितना हो जाएगा 450 किलोमीटर कवर करने में इसे जो समय लग रहा है वो है 270 मिनट का, लेकिन किलोमीटर प्रति घंटे में निकालना है तो डिवाइडेड बाय 60 करना होगा, यानी 60 से डिवाइड करने पर ऊपर 60 चला जाएगा। अब बताइए भाई इसका उत्तर कितना आ गया। अगर मैं इसे नौ नब्बे से काटूं तो यहां पर 3 बचेगा, यहां पे 5 बचेगा, 3 से इसे काटूं तो 20 बन जाएगा, मतलब 100 किलोमीटर प्रति घंटे, 100 किलोमीटर पर आवर का जो है स्पीड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह के पैटर्न के लिए आप तैयार रहिए क्योंकि ये पैटर्न आपके SSC में कई बार आता है और आगे भी आने के चांसेस रखेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
Train A takes 1 hour more than train B to travel 720 kilometers. Due to engine trouble, B falls by 1/3, so it takes 3 hours more than train A to complete. What is the speed of train A? अब देखिए इस सवाल को थोड़ा डायरेक्टली हम करने की कोशिश करते हैं। स्पीड ऑफ बी वन अनुपात स्पीड ऑफ बी टू कितना है? आपका जवाब होगा कि 1/3 से फॉल हो रहा है, मतलब पहले 3 था तो अब 2 हो गया, मतलब टाइम जो बी वन को लगता है और टाइम जो बी टी को, बी टू को लगता है वो क्या होना चाहिए, दो अनुपात तीन होना चाहिए कि नहीं। और साथ में दिया हुआ है कि पहले ट्रेन ए को 1 घंटा ज्यादा लगता था, 1 घंटा ज्यादा लगने का मतलब ट्रेन बी वन को जो है पहले ट्रेन ए से 1 घंटा कम लगना चाहिए, और जब यहां पर बी का स्पीड कम हो गया तो इसे 3 घंटा ज्यादा लगता है, मतलब ट्रेन बी को सेकेंड केस में ट्रेन ए से 3 घंटे ज्यादा लगते हैं। अब आप खुद सॉल्व करके बताइए कि यहां पर जब आप देख रहे हैं कि 1 यूनिट ज्यादा लग रहा है तो यहां 1 घंटे कम से 3 घंटे ज्यादा आप जा रहे हो, मतलब 4 घंटे ज्यादा लग रहे हैं कि नहीं लग रहे। अब आपको सवाल में सॉल्व क्या करना था, आपको ट्रेन ए का स्पीड चाहिए। ट्रेन ए के स्पीड के लिए आपके पास ट्रेन ए का टाइम होना चाहिए, क्योंकि डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 720, बस इतना ही सॉल्व करना है एग्जाम में, ठीक। तो इस चीज का प्रैक्टिस आपका अच्छा खासा यहां पर हो रहा है। अगर 3 यूनिट का वैल्यू निकालोगे तो 3 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 12 घंटे, मतलब ये जो ट्रेन बी टू है इसका वैल्यू 12 घंटे है, तो ट्रेन ए का जो स्पीड है मतलब टाइम है वो 9 घंटे हो जाएंगे। तो स्पीड ऑफ ए क्या होता है, डिस्टेंस यानी कि 720 डिवाइडेड बाय 9 करोगे, मतलब 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है ट्रेन ए की। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है फटाफट आपके एग्जाम में, ठीक है। आशा करता हूं ये स्टेप्स आपको समझ में आए होंगे और ये रिपीटेड पैटर्न है, इसलिए मैंने यहां पर 2-3 बार आपको ये सवाल लगवा दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से दिया हुआ है a man takes 450 kilometres to partly by train and partly by car. He takes 8 hours 40 minutes to travel 240 kilometers by train and rest by car. He takes 20 minutes more if he travels 180 kilometer by train and rest by car. What is the speed of car in kilometer per hour? देखिए इस सवाल को मैं आपको बहुत बढ़िया तरीके से शिफ्टिंग से समझाऊंगा। ये भी एक स्टैंडर्ड पैटर्न क्वेश्चन है। कोई व्यक्ति जो है 450 किलोमीटर अपने घर जाने के लिए आंशिक रूप से रेलगाड़ी और आंशिक रूप से कार से यात्रा करता है। वह 240 किलोमीटर जब रेलगाड़ी से और शेष कार से चलता है तो 8 घंटे 40 मिनट लगते हैं। साथ में दिया हुआ है अगर वह यदि 180 किलोमीटर रेलगाड़ी से चले और शेष कार से चले तो 20 मिनट का समय अधिक लेता है। आपको बताना है कार की गति क्या है किलोमीटर पर आवर। देखिए इस तरह का सवाल मैंने आपको परसेंटेज में भी कराया था और मैंने आपको बताया था कि शिफ्टिंग अप्रोच से इस तरीके के पैटर्न के सवाल बनते हैं। आपको यहां पर दिया हुआ है कि जब ट्रेन से चल रहा है व्यक्ति प्लस कार से चल रहा है तो टोटल जो डिस्टेंस कवर किया वो 450 किलोमीटर की दूरी ये कवर किया। अब देखिए शिफ्टिंग से समझे समझिएगा, पहले वाले केस में ये 240 किलोमीटर चल रहा है ट्रेन से, मतलब शेष 210 किलोमीटर चल रहा होगा कार से। इस केस में इसे जो टोटल टाइम का लगता है वो लगता है 8 घंटे और 40 मिनट का, ठीक।
सेकेंड वाले केस में बोला गया कि ये 180 किलोमीटर अगर ट्रेन से चले, 180 किलोमीटर जब ट्रेन से चले, और अगर 180 किलोमीटर ट्रेन से चल रहा है मतलब बाकी बचा हुआ, बाकी बचा हुआ जो दूरी है मतलब कितना, 270, तो 270 ये कार से चलेगा और इस केस में इसे 20 मिनट ज्यादा लगते हैं, 20 मिनट ज्यादा लगते हैं, 20 मिनट ज्यादा अगर बढ़ा दोगे, प्लस 20 मिनट्स कर दोगे, तो यहां पर इसको आप जो टाइम लगेगा वो यहां पर 9 घंटे लगेगा। अब इस चीज को समझिए शिफ्टिंग से कैसे सॉल्व होता है। आपने देखा ट्रेन का मैंने 60 किलोमीटर कम किया और कार का मैंने 60 किलोमीटर बढ़ा दिया, यही हुआ, मतलब कुल मिला के मैंने ट्रेन के 60 किलोमीटर निकाल के दूसरे तरफ भेज दिया। तो अगर मैं इस 180 किलोमीटर को भी यहां पे क्यों रखूं, क्योंकि अगर मैं यहां से 180 को भी यहां से निकाल के इधर शिफ्ट कर दूंगा तो यहां पर ये 450 किलोमीटर हो जाएगा कार से और 0 किलोमीटर हो जाएगा ट्रेन से। शिफ्टिंग करने पर जब मैंने यहां से 60 किलोमीटर शिफ्ट किया था तो 20 मिनट बढ़ रहा था, तो यहां इसका एक तिहाई करोगे तो एक तिहाई इसका होता है 60, तो 60 मिनट बढ़ेगा। 60 मिनट बढ़ाने का मतलब एक घंटा बढ़ाना, मतलब यहां इसे 10 घंटे लगेंगे। अब आप खुद ही बताइए, कार से 450 किलोमीटर में 10 घंटे लग रहे हैं तो स्पीड ऑफ कार निकालना कौन सी बड़ी बात है। स्पीड ऑफ कार जो है ये हो जाएगा 450 डिवाइडेड बाय 10, जो कि हो जाएगा 45 किलोमीटर पर आवर की। शिफ्टिंग अप्रोच बेस्ट अप्रोच है यहां पर इसको सॉल्व करने के लिए, और विद इन एक मिनट आप इसको सॉल्व कर सकते हैं इस तरीके के प्रश्न को, जो कि कैलकुलेटिव दिख रहा है, लेकिन अगर आपको ये पता है, शिफ्टिंग अप्रोच पता है, तो विद इन 1 मिनट, एक मिनट के अंदर अंदर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहां से दिया हुआ है ए और B start a journey from X to Y and Y to X respectively. After crossing each other A can complete, A completed the remaining part in 8 hours 32 minutes and B completed in 14 hours and 42 minutes respectively. If the speed of A is 105, what is the speed of B? देखिए इस सवाल में आपको थोड़ा सा मैं थ्योरी इसका बता देता हूं, जैसे ही मैं आपको थ्योरी बताऊंगा तो ये सवाल जो है बहुत जल्दी आपसे सॉल्व हो जाएगा। ठीक, इसके लिए आपको थोड़ा सा समझना होगा और जैसे ही आप समझ जाएंगे इसका ट्रिक तो आपसे ये सवाल तुरंत सॉल्व हो जाएगा। मान लीजिए कि ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, यहां से एक ऑब्जेक्ट निकलता है स्पीड ए से और ये जाता है बी की ओर। यहां से एक ऑब्जेक्ट निकलता है स्पीड बी से और ये जाता है ए की ओर। तो कहीं ना कहीं ये लोग बीच में एक जगह पर मिलेंगे। मान लेते हैं इस पॉइंट पर ये लोग मिले सी पॉइंट पर। ठीक, अब इस सी पॉइंट पे मिलने के बाद ए जो है ये तो इस तरफ जा रहा होगा स्पीड ए से और बी जो है वो इस तरफ जा रहा होगा स्पीड बी से, क्योंकि ए ए से निकलकर बी जा रहा है, बी जो है बी से निकलकर ए जा रहा है। अब सपोज करिए कि यहां इस पॉइंट पे मिलने के बाद इस ए को यहां से यहां जाने में जो समय लगता है, यहां से यहां जाने में जो समय लगता है वो टी ए का समय लगता है, और इस पॉइंट पे पहुंचने के बाद बी को यहां से यहां जाने में जो टाइम लगता है वो टी बी का टाइम लगता है। तो इस स्पीड ए, इस स्पीड बी, इस टाइम ए और टाइम बी में एक सिंपल सा रिलेशन है, इसको आप नोट बना के रखिए। Speed A divided by speed B जो होता है ये होता है under root of T A नीचे आ जाएगा और टी बी ऊपर चला जाएगा।
इसका आप नोट बना के रखिए, इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आता है और कई बार SSC में आया हुआ सवाल है और आगे भी आने का चांसेस रखता है कि स्पीड ए और स्पीड बी का जो अनुपात है इस टाइम के वर्गमूल का व्युत्क्रम का अनुपात के बराबर होता है, ठीक। और साथ ही साथ अगर ये आपने नोट डाउन कर लिया है, इसको डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं कि स्पीड ए और स्पीड बी जो है, क्योंकि ये लोग जब मिल जाते हैं, ठीक है, ये एक पॉइंट पर मिलते हैं आफ्टर क्रॉसिंग ईच अदर, जैसे ही ये क्रॉस करते हैं तो ए बी को कंप्लीट करने के लिए रिस्पेक्टिव जर्नी को ए को 8 घंटे और 32 मिनट लगते हैं, बी को 14 घंटे और 42 मिनट लगते हैं। मतलब यहां पर नीचे स्क्वायर रूट जब निकालोगे तो यहां 8 घंटे 32 मिनट जो कि बी का टाइम है ये आएगा, ठीक है, ए का टाइम आएगा नीचे, और ऊपर यहां पर आ जाएगा 14 घंटे और 42 मिनट। बात समझ में आ गई। अब देखिए 8 घंटे का मतलब होता है 480, 480, क्योंकि 60 से मल्टीप्लाई करोगे, 480 में यदि इतना जोड़ोगे तो 512 मिनट हो जाएगा, मतलब ये 512 मिनट के बराबर है 512 मिनट्स। 14 घंटे का मतलब होता है 60 से मल्टीप्लाई करोगे तो 840 आएगा, 840 में इतना जोड़ोगे तो 882 मिनट हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 882 मिनट। अब ये मिनट मिनट लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, कट जाएंगे दोनों, और इन दोनों को यदि मैं काटूं, ऊपर नीचे काट दूं तो ये 442 बनेगा और ये बन जाएगा 441 बनेगा, सॉरी 441, 441 हो जाएगा ये, और नीचे आ जाएगा 256। तो speed A divided by speed B का वैल्यू क्या है, ये है यहां पर 256 से काटने पर 16 और स्पीड ए का वैल्यू जो है यहां पर ऊपर आ जाएगा 21। अब सवाल को थोड़ा गौर से देखिए, यही तो दिया हुआ था ना कि स्पीड ए का गति जो है 105 है, तो स्पीड ए की जगह मैं डाल देता हूं 105, तो स्पीड बी का वैल्यू क्या है। अब आप देखिए ये इसको 5 बार काट रहा है तो स्पीड बी जो हो जाएगा ये भी 5 गुना हो जाएगा, ये हो जाएगा 80 किलोमीटर पर आवर की, 80 किलोमीटर पर आवर की, मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक बात समझ में आ गई कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद। अब इस पैटर्न के एक दो सवाल देख लेते हैं। ए बी जो है travelling towards each other from point P and Q respectively, after crossing A takes and B takes six one and half hours and eight hours respectively to destination Q and P. If speed of B is इतना then what is the speed of A. तो देखिए सिंपल सी बात है कि यहां पर ए और बी जो है पी और क्यू से निकलकर एक दूसरे की ओर जा रहे हैं, तो पी से निकलता है ए, क्यू से निकलता है बी। तो ए यहां से निकला स्पीड ए से दूसरे तरफ और बी यहां से निकला स्पीड बी से दूसरे तरफ, तो ये लोग यहां कहीं पे मिले बीच में, और जैसे ही मिलते हैं, मान लेते हैं पी क्यू आर पॉइंट पर मिले, तो यहां से ए को जाने में जो समय, यानी अब स्पीड ए यहां से इस तरफ जा रहा है और बी यहां से इस तरफ से जा रहा है, तो यहां से इधर जाने में इसे छह एक सही छह सही एक बटा आठ, यानी कि ये कितना है फोर्टी एट प्लस वन, यानी फोर्टी नाइन बाई एट घंटे का समय लगता है। और बी को यहां से यहां जाने के लिए जो समय दिया हुआ है वो दूसरा समय 8 घंटे का दिया हुआ है, ठीक।
ये सवाल में दिया और साथ में दिया हुआ है कि बी का जो स्पीड है, ये जो बी है इसका स्पीड दिया हुआ है आपको 16.8 किलोमीटर पर आवर और ए का स्पीड आपको निकालने को कहा गया। तो सिंपल से लैंग्वेज में आप speed A divided by speed B निकाल सकते हैं और स्क्वायर रूट के अंदर नीचे आ जाएगा आपका ये वाला टाइम, मतलब 49/8, तो 49/8 यहाँ पे आएगा और बी वाला टाइम ऊपर चल जाएगा। यानी कहीं ना कहीं ये जो 8 है ये डिवीजन में था तो ऊपर मल्टीप्लीकेशन में 8 आ जाएगा। मतलब क्या है, ये 8/7 ही तो है। तो स्पीड ए और स्पीड बी का रेशियो आपको दिया हुआ है 8/7, मतलब मैं यहां पर इसको इक्वल कर सकता हूं इन दोनों को। और साथ में आपको बोला गया कि स्पीड ऑफ बी जो है वो 16.8 है, मतलब इस बी की जगह पे कितना लिखना है, 16.8 लिख लेते हैं। तो बताइए इसका उत्तर कितना हो जाएगा। यदि आप इसको सॉल्व करें तो ये दो बार कटेगा, 14 से फिर 28 आ रहा है तो 4 बार कटेगा, मतलब स्पीड ऑफ ए कितना हो गया, इसको मल्टीप्लाई करने पर 19.2 आएगा, 19.2 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, 19.2 यानी कि ए जो है सवाल का सही उत्तर है। बताइए इस पैटर्न का सवाल बनेगा कि नहीं? मतलब यहां से इस पॉइंट तक जाने में और यहां से इस पॉइंट तक जाने में जो समय लग रहा है उसका जो व्युत्क्रम होता है उसके वर्गमूल का, ठीक है, और साथ में जो वैल्यू आया वो स्पीड ए और स्पीड बी का रेशियो होता है। इसको आप अच्छे से बना के रखिए नोट्स, क्योंकि उसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आपके एग्जाम में आता है। एक आखिरी सवाल देखेंगे इस वीडियो में, उसके बाद फिर इस वीडियो को रोकेंगे। यहां पर सॉल्व करने की कोशिश करिए। यहां दिया हुआ है B starts 4 minutes after A from the same point for a place at a distance of 7 miles from starting point. तो ये फ्रॉम लिखा हुआ है, फ्रॉम हुआ, ठीक है। A on reaching the destination turns back and walks a mile, another mile where he meets B. The speed of A is a mile in 8 minutes, then what is the speed of B a mile in dash minutes? देखिए ये सवाल भी आपके प्रीवियस ईयर से उठाया हुआ सवाल है, तो इसके लिए आप रेडी रहिए इस तरीके के प्रश्न में। प्रारंभिक बिंदु से 7 मील दूर स्थित स्थान के लिए बी और ए चलते हैं, जिसमें बी जो है ए के चलने के 4 मिनट के बाद चलता है। गंतव्य पर पहुंचने के बाद ए पीछे मुड़ जाता है और 1 मील चलने के बाद बी से मिलता है। मतलब समझिए यहां पर ये प्रारंभिक बिंदु है, यहां से 7 मील दूर एक डिस्टेंस पर एक 7 मील दूर एक डिस्टेंस पर दूसरा पॉइंट है। तो मान लेते हैं कि ये पॉइंट एक्स है, एक्स से स्टार्ट हुआ वाई तक गए, और वाई तक जाने के बाद ये ए पहले स्टार्ट हुआ था, यहां तक गया और यहां से वापस पीछे मुड़ा 1 माइल, तो ये 1 माइल और चला, तो यहां पर ये ए जो है पहुंचता है, तो यहां पर बी भी यहां पर पहुंच जाता है, क्योंकि ए जब यहां से निकला था उसके 4 मिनट के बाद बी चला था। मतलब आप इसको समझिए कि ए जो है टोटल डिस्टेंस जो कवर किया, पहले यहां से यहां तक गया जो कि है सा-, 7 माइल, प्लस यहां से यहां पर वापस आया जो कि है आपका एक माइल और, मतलब टोटल डिस्टेंस जो ए कवर किया वो सात माइल प्लस एक है यानी आठ माइल है, ठीक। अब यहां से दिया हुआ है यदि, यदि ए जो है आठ मिनट में एक माइल चलता है तो बी कितना चलेगा। मतलब देखिए आप बताइए टाइम जो ए को लगा होगा इस दूरी को तय करने में वो कितना होगा। आपको बताया गया कि ये आठ माइल चला है, आठ माइल चला है, तो आठ माइल चलने में इसका जो स्पीड है वो एक बटे आठ का ही तो है, क्योंकि देखिए ये एक माइल चलता है आठ मिनट में, मतलब स्पीड ऑफ ए कितना है one by eight miles per minute, यही इसका स्पीड है, क्योंकि एक एक माइल चलने में आठ मिनट लगा रहा है, मतलब इसको जो टाइम लगा होगा वो सिक्सटी फोर मिनट लगे होंगे यहां से यहां जाने में। बात समझ में आ रही है? क्योंकि देखिए आप समझिए यहां पर एक माइल चलने में, एक माइल चलने में ए को आठ मिनट लगते हैं, मतलब one by eight mile per minute इसका स्पीड है, और टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, तो आठ बटे एक बटा आठ करोगे तो सिक्सटी फोर मिनट लगेगा। मतलब ए यहां से चलना चालू किया और वापस एक माइल चला, एक माइल चल के वापस आया, ये एक्चुअली एक माइल होगा, ठीक है, एक माइल चल के वापस आया और एक माइल चल के वापस आया तो यहां पर उसे बी मिल गया, मतलब इस पूरे टाइम में सिक्सटी फोर मिनट गए होंगे। और साथ में ये दिया हुआ है कि बी यहां से चार मिनट देरी से पहुंचा था, देरी से चला था, मतलब बी को यहां से चलकर यहां तक जाने में जो टाइम लगा होगा वो साठ मिनट लगा होगा कि नहीं, साठ मिनट लगे होंगे कि नहीं वो लगे होंगे, क्योंकि देखिए पूरा टाइम तो यहां सिक्सटी फोर निकल गया और सिक्सटी फोर मिनट में बी जो है चार मिनट देरी से चला था, और बी यदि चार मिनट देरी से चला था मतलब वो साठ मिनट चलेगा। अब आपको बताना है speed of B, speed of B बताना है, तो बी बताइए भाई यहां से यहां तक की दूरी तो सिक्स माइल्स ही होगी, क्योंकि जब ये एक माइल है तो बचा हुआ ये सिक्स माइल होगा, तो सिक्स माइल चलने में इसे साठ मिनट लगे तो one by ten miles per minute होगा। अब देखिए सवाल कितने बढ़िया से इसने बनाया है, बोल रहा है कि बी का अ माइल इन कितना मिनट है, तो एक माइल चलने में इसे दस मिनट लग रहे हैं, तो यहां पर जो उत्तर है वो दस हो जाएगा। तो इस डैश में क्या आएगा ये आपसे पूछ रहा था, तो गति जो है दस मिनट में एक माइल होगा, क्योंकि एक बटा दस है ना, मतलब एक माइल चलने में इसे दस मिनट लगता है, ठीक है। तो ये आपके SSC में आया हुआ सवाल है इस पैटर्न का, तो इस तरीके के पैटर्न के लिए भी आप तैयार रहिए, ठीक है। चलिए अब मैं इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूँ। बहुत सारी चीजें अभी बची हुई है टाइम स्पीड डिस्टेंस में, रिलेटिव स्पीड यानी कि सापेक्ष गति, जो कि मैं आपको आने वाले वीडियो में पार्ट टू में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखने के बाद ही वहां पे जाइएगा, क्योंकि वहां पर जब रिलेटिव स्पीड होगा तो दो ऑब्जेक्ट्स एक साथ जब मूव होते हैं तब क्या होगा, ये सारी बातें मैं वहां पे डिस्कशन करूंगा। साथ में ट्रेन भी हम देखेंगे पार्ट टू वीडियो में, क्योंकि वो सापेक्ष गति का एक एप्लीकेशन ही है, ठीक। चलिए अब मैं इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम और अच्छा कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते रहें। चलिए थैंक यू सो मच। इस, इन्हीं कुछ बातों के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूँ। अगले वीडियो में मिल-, मिलते हैं पार्ट टू के साथ। और संडे को जो है आपको इस, अ, लेक्चर और पिछले दो लेक्चर्स के साथ जो भी चीजें कवर हुई है उसका प्रैक्टिस शीट मिल जाएगा, ठीक है, सौ क्वेश्चंस का। साथ में आपको आने वाले वेडनेसडे को, नेक्स्ट वेडनेसडे को जो है इसका आंसर कीज भी प्रोवाइड हो जाएगी। चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू के साथ।